Good evening friends, I welcome you all on India's largest learning platform Unacademy. Unacademy के मंच पे आप सबका हार्दिक स्वागत है। Unacademy के मंच पे मैं आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। I welcome you all on the platform of Unacademy. तो lets crack Rajasthan exam on the platform through our venture Unacademy. Crack RPSC with India's largest learning platform Unacademy. एक छोटा सा परिचय मेरा, ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मी। मेरा नाम Naveen Sharma, एनआईटी इलाहाबाद से बीटेक करने के बाद 2013 में गेट क्वालिफाई किया विद ऑल इंडिया 6th rank. उसके बेसिस पे सेंट्रल गवर्नमेंट में एज ए परचेस ऑफिसर अपनी सेवाएं दी। सिविल सर्विसेज में 16 और 17 लगातार दो बार क्वालिफाई किया। उसका अनुभव ras की मेंस की राइटिंग स्किल में जो acf के साथ मैं स्टार्ट कर रहा हूं उसमें आपको देने का मेरा पूरा प्रयास रहेगा। एक प्रोजेक्ट जो कि climate change and green house gases emission पे बेस्ड है, टेरी के साथ, टेरी के साथ मेरा एक अनुभव है जो कि मैं आपसे साझा किया है, आगे भी करता रहूंगा। तो Unacademy का जो प्लस कोर्स है हमारा, उस ऐप डाउनलोड करें Unacademy का गूगल प्ले स्टोर से। और कई स्टूडेंट पूछते हैं कि सर ये इस फी में आप RPSC के सारे एग्जाम एक्सेस कर सकते हैं। हाँ, ये जो फीस 2 साल की 24 महीने की फी है 8400, इस फी में आप RPSC के सारे EXAMS, acf, ras, RSMMB का रीट, पटवार, सारे EXAMS आप इस फी में एक्सेस कर सकते हैं सारी फैकल्टीज द्वारा, हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में। मेरा कोड NAV10, मेरा कोड NAV10 use करेंगे, आपको फीस में 10% का डिस्काउंट मिलेगा। आपकी 2 साल की फी हो जाएगी 7560, 7560 रुपए में 2 साल तक आप RPSC के सारे EXAMS को एक्सेस कर सकते हैं। इस फी को आप क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं। पर मंथ जो ईएमआई आती है Unacademy के प्लस कोर्स की 2 साल के प्रोग्राम की लगभग 350 बैठती है। कंपेयर कर सकते हो इस फी को तमाम इंस्टीट्यूट जोधपुर, उदयपुर और जयपुर में जो हमारे ऑफलाइन कोचिंग प्रोवाइड करते हैं। इन्वायरमेंट इकोलॉजी के 10 की 10 यूनिट मैंने Unacademy के प्लस पे खत्म कर दी थी in the month of August only. अगस्त में ही खत्म कर दिया था। Subscription लेंगे आप तो सारे लेक्चर्स को एक्सेस कर सकेंगे मेरे पुराने, प्लस कुछ इन्वायरमेंट के मॉडल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करवाई थी, वो भी आप प्लस कोर्स पे आराम से देख सकते हैं।
इस तरह हम सवाल पूछते हैं, कैंडिडेट उसका रिप्लाई करता है कमेंट के थ्रू। एक इंटरेक्टिव सेशन रहता है एजुकेटर और लर्नर के बीच में। RAS प्री, RAS का मेंस और acf को दोनों को ध्यान में रखते हुए साइंस एंड टेक के लिए, साइंस एंड टेक के लिए पर्टिकुलरली फोर्टीन्थ नवंबर से मेरा एक और बैच आया था, जहां पे बेसिकली मैंने छह या सात सेशन कवर किए। एक प्रोग्राम और भी लाऊंगा अभी फ्यूचर में आगे, तो ये भी सारे आप एक्सेस कर सकते हैं। साइंस एंड टेक का मैक्सिमम सिलेबस acf का और RAS प्री का यहां पे कवर्ड है। तो फ्रेंड्स, acf/fro का काउंटडाउन तो बहुत पहले से ही मैं आपको लगातार हर क्लास में बोलता हूं। आज से मात्र 40 दिन, आज से मात्र 40 दिन बचे हैं आपके एग्जाम के। तो इसीलिए इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी ऑप्शनल को चूंकि मैं काफी समय से कंटिन्यू किया, इसको फोकस करते हुए, ध्यान में रखते हुए मेरा एक और बैच फिफ्थ ऑफ दिसंबर से आया था, जिसमें मैंने पांच यूनिट कंप्लीट करवा दी थी रिवीजन दोबारा से। और एक प्लान ये स्टार्ट किया है कि आपका ये पांच दिसंबर खत्म किया, यहां पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी हमने पांच यूनिट की, शुरू की पांच यूनिट की। अब बची हुई पांच यूनिट, बची हुई एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी की पांच unit, unit number six to unit number ten, यहां पे दोबारा से ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को मेरा एक और बैच आएगा एनवायरमेंट इकोलॉजी acf के लिए, जहां पे मैं आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तो करवाऊंगा ही उन पांच यूनिट का, प्लस थ्योरी और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का दोबारा से रिवीजन। आज का हमारा विषय बेहद important, art and culture. Today lecture is very critical, very important, art and culture. आपका ये जो चैप्टर है, ये टॉपिक जो है वो RAS, RAS pre, RAS mains, acf, FRO, UPSC, साथ साथ एसएससी, जो भी एग्जाम आप देते हैं आज के टाइम पे आर्ट एंड कल्चर के हिस्ट्री के क्वेश्चन तो हो गए हैं कम, इंडियन हिस्ट्री का वेटेज हो गया कम, लेकिन आर्ट एंड कल्चर का वेटेज रिलेटिवली काफी बढ़ गया है। और ऐसा ट्रेंड अब दिख रहा है कि आने वाले समय में आर्ट एंड कल्चर का अच्छा खासा वेटेज रहेगा। तो आप acf/fro के हिसाब से प्रिपेयर कर रहे हैं, ras के हिसाब से प्रिपेयर कर रहे हैं, ये टॉपिक दोनों एग्जाम में बहुत ही क्रिटिकल है। यूपीएससी में तो इसका अच्छा खासा वेटेज रहता है प्री में और मेंस दोनों में। इंडियन आर्ट एंड कल्चर देखिए सिलेबस, acf का सिलेबस अपनी स्क्रीन पे आप देखिए, acf/fro का जो सिलेबस है यहां पे देख सकते हैं। आपके जो फर्स्ट, जो पहला जो डिस्क्रिप्शन दिया है जीके के सिलेबस में acf में, स्टार्टिंग पॉइंट ही है Indian culture and heritage. Indian culture and heritage आपका यहां पे कंप्लीटली जो है इसने ए सेगमेंट में इंडियन हिस्ट्री एंड कल्चर में दिया है। यहां पे मिडिवल हिस्ट्री नहीं है, यहां पे एंशिएंट हिस्ट्री नहीं है, लेकिन Indian art and culture from the Indus era to end of British era, ये पूरा आपको कंप्लीट करने का इसने दिया है। तो बेसिकली आर्ट एंड Culture में पढ़ना क्या है, आर्ट एंड Culture में जो टॉपिक यहां पे लिखे हैं इसको शॉर्ट में बोलूंगा मैं आपको समझाने के लिए। आपको बस डीएम स्पा, डीएम साहब जो है स्पा करवा रहे हैं, डीएम साहब स्पा करवा रहे हैं, बस ये याद रखिए। D for dance, M for music, S for sculpture, P for painting, A for architecture. अगर आपसे कोई पूछे कि आर्ट एंड Culture में पढ़ना क्या है तो बस खाली ये चीज बोलेगा, डीएम साहब जो है स्पा करवा रहे हैं, DM spa, dance, music, sculpture, painting, architecture. ये पूरा आप देखेंगे यहां पे आर्ट एंड Culture में जो ये फर्स्ट सेगमेंट, ए सेगमेंट, यही आपको ras प्री में, यही आपको यूपीएससी में, यूपीएससी का एग्जाम देते हैं तो वहां पर भी ये चीज पढ़नी पड़ती है। यहां पे दो मेन सोर्सेस, कई कैंडिडेट्स पूछेंगे, मैं पहले से ही बता रहा हूं, ये कैंडिडेट्स पूछेंगे, ऑलरेडी मैं डिस्क्राइब कर रहा हूं। दो मेन सोर्सेज हैं आपका, नितिन सिंघानिया की बुक, नितिन सिंघानिया की बुक, और दूसरी बुक जो मैं आपको बोलूंगा वो है हमारी फाइन आर्ट्स क्लास इलेवेंथ की, फाइन आर्ट्स क्लास इलेवेंथ की और नितिन सिंघानिया की बुक। दोनों बुक को फॉलो कीजिए, दोनों ही बहुत अच्छी किताबें हैं, नितिन सिंघानिया और दूसरी किताब फाइन आर्ट्स क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी। ये आर्ट एंड Culture के काफी टॉपिक्स को डिटेल में इसने कवर्ड किया है। तो आज हम जो विषय बात करेंगे, जिस टॉपिक की बात करेंगे इस लेक्चर के माध्यम से, वो है आपका temple architecture. Today we will discuss complete way में। इस लेक्चर को देखने के बाद में एक भी सवाल ऐसा नहीं होगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूं कि टेम्पल आर्किटेक्चर से आ जाए और आपका सही ना हो, क्योंकि इस लेक्चर में मैंने काफी चीजें टेम्पल आर्किटेक्चर की बेसिक से लेकर के कॉम्प्लेक्सिटी सारी कवर्ड की हैं। तो बेसिकली इस लेक्चर को देखने के बाद में टेम्पल आर्किटेक्चर का कोई भी सवाल आपके एग्जाम में आता है तो गलत नहीं होगा। यहां पे देख सकते हैं आपके सिलेबस में क्लियरली इन्होंने साफ-साफ आर्किटेक्चर मेंशन किया है। आर्किटेक्चर की जब बात होती है तो टेम्पल आर्किटेक्चर सबसे की सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है acf/fro प्लस ras दोनों के सिलेबस में। तो इस चीज को हम डिटेल्ड वे में आज डिस्कस करेंगे और इसको देखने के बाद में किसी बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैक्सिमम चीजें मैंने यहां पे कवर्ड कर दी है। तो देखिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं टेम्पल आर्किटेक्चर की कहानी को। टेम्पल्स जो हैं, टेम्पल्स कई रिलीजियस स्क्रिप्ट, हमारे पुराण वैदिक सभ्यता, उसके बाद पुराण, उसके बाद हमारे कई स्क्रिप्चर्स आए जिसमें कि टेम्पल्स और उससे जुड़ी हुई जो तंत्र विद्या है उनका जिक्र है। तो बहुत से मिथ जो हैं वो मिलेगी आपको पुराण में, बहुत से मिथ मिलेगी पुराण में।
जो बेसिकली पार्ट ऑफ नैरेटिव बन गया, जो पार्ट ऑफ नैरेटिव बन गया ब्राह्मणिकल रिलीजन में। ब्राह्मणिकल रिलीजन में ये जो बहुत सी मिथ थी, जो पुराण का पार्ट थी, ये एक हिस्सा बन गया ब्राह्मणिकल रिलीजन में। और ये जो बेसिकली मिथ है, इसी पर आधारित, इन मिथ पर बेस्ड ही जितने गॉड्स का डिस्क्रिप्शन मिलता है पुराण में, जितने गॉड्स का डिस्क्रिप्शन मिलता है हमारे तमाम स्क्रिप्चर्स में, उन पर बेस्ड आइडल, उन पर बेस्ड टेंपल, ये आपके अस्तित्व में आते हैं। तो बेसिकली शुरुआत कैसे होती है, जो ओरिजिनल हमारे स्क्रिप्चर्स है या जो हमारी मिथोलॉजी जुड़े हुए फैक्ट्स हैं, कुछ तथ्य हैं या कुछ मिथ है, उन पर आधारित टेम्पल्स का आपका नींव रखा हुआ है। मतलब बेसिकली टेम्पल्स की नींव क्या है, ये पुराण और ये स्क्रिप्चर्स और जो हमारे जितने भी हमारे ग्रंथ हैं उनमें जो गॉड के बारे में डिस्क्रिप्शन है, उनकी ही आइडल, उनकी इमेज आपको इन टेम्पल्स मिलेगी। तो बेसिकली जो पुराण में जो गॉड मेंशन है वो ही प्रिंसिपल इमेज बनते हैं तमाम टेम्पल में। बेसिक सी बात हम सब जानते हैं। जितने भी टेम्पल हैं आपके, जो श्राइन्स हैं, जो श्राइन्स हैं, जो टेम्पल्स हैं, basically they were of three kind. तीन। तो बेसिकली जो हमारे टेम्पल्स हैं, जो श्राइन है, बेसिकली तीन प्रकार के, तीन प्रकार के थ्री कैटेगरी के मेन श्राइन को बांटा गया है, बाइफर्केशन किया गया है। नंबर वन है आपका शानदारा टाइप। नंबर वन है हमारा शानदारा टाइप, शानदारा वेरिएंट। वो क्या है डिटेल में देखेंगे। बेसिकली यहां पे मतलब है विदाउट एनी, एनी प्रदक्षिणा पाथ, प्रदक्षिणा पाथ, वो देखेंगे आगे क्या है। दूसरा है निरंतर टाइप, निरंतर प्रकार, निरंतर टाइप, टेम्पल श्राइन का बेसिक जो कंसेप्ट है, तीन तरह से बाइफर्केशन है। निरंतर टाइप यहां पे विथ प्रदक्षिणा पाथ, विथ प्रदक्षिणा पाथ। थर्ड है हमारा सर्वतोभद्रा, सर्वतोभद्रा इसका मतलब है which can be access from all the site, which can be access from all the site. यहां पे आप देख सकते हैं बेसिकली जो चीज मैंने आपको बोली, ये है शानदारा टाइप। यहां पे आपका जो प्रदक्षिणा पाथ है वो नहीं रहेगा। जो चारों तरफ चक्कर लगाते हैं श्राइन के, श्राइन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, वो यहां पे आपको क्रॉस करके दिखाया हुआ है, शरंद्रा पाथ क्रॉस करके दिखाया हुआ है, इस इमेज में आप नोट करें। निरंतरा पाथ में जैसे मैंने आपसे कहा यहां प्रदक्षिणा पाथ रहेगा, इस इमेज में आप देख सकते हैं। और लास्ट हमारा जो कैटेगरी है वो है सर्वतोभद्रा, सर्वतोभद्रा टाइप, जिसमें कि बेसिकली आप उस टेंपल को किसी भी साइड से, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, किसी भी साइड से एक्सेस कर सकते हैं इस पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ श्राइन को। तो टेंपल आर्किटेक्चर में पहले तो तीन श्राइन, तीन जो आपके टेम्पल्स हैं, जो उनकी श्राइन्स है, उनको यहां पे नोट करें, Shandara type, Nirantara type and Sarvatobhadra type. इसको एक बार अपनी कॉपी में, डायरी में, जहां पर भी लिख रहे हैं, नोट करते चलें। देखिए इस पर आधारित, इस पर आधारित सवाल, इस पर आधारित तमाम क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं। ये सवाल आप देखेंगे यहां पे यूपीएससी प्री का क्वेश्चन, यूपीएससी प्री का क्वेश्चन आपके सामने स्लाइड पे, स्क्रीन पे मैं रखा है, देख लीजिए साफ साफ। जो हमारा शानदार टाइप है टेम्पल आर्किटेक्चर का श्राइन, यहां पे उस मेन श्राइन के चारों तरफ एम्बुलेटरी पाथ नहीं होता। निरंतरा टाइप में उसके चारों तरफ जो है आपका एम्बुलेटरी पाथ होता है। और लास्ट मैंने आपको बताया था सर्वतोभद्रा, जहां पे कि जिस टेम्पल को across from all the sides, north south east west, चारों तरफ से ये जो आपका टेम्पल है इसको आप नॉर्थ से, साउथ से, ईस्ट से, वेस्ट से, कहीं से भी एक्सेस करें, फ्रॉम ऑल साइड्स इसको आप एक्सेस कर सकते हैं। ये होता है हमारा सर्वतोभद्रा टाइप। शानदारा टाइप में जो मेन श्राइन है उसके चारों तरफ एम्बुलेटरी जो पाथ, जो चक्कर लगाते हैं, वो नहीं होता शानदार टाइप में, जबकि निरंतर टाइप में, निरंतर प्रकार में उसके चारों तरफ हम जो है एम्बुलेटरी पाथ होता है। ये याद रखिए, ये बेसिक फंडामेंटल है टेम्पल आर्किटेक्चर, टेम्पल श्राइन में जो बेसिक डिफरेंस कैटेगरी बांटी गई है। तो उस पर आधारित क्वेश्चन यूपीएससी प्री में पूछा गया था कि आपको बताना था ये तीन हमारे जो यहां पे ऑप्शंस हैं, match the following, Shandara type without pradakshina path, second Nirantara type with pradakshina path, third Sarvatobhadra which can be access from all the sides. ये बेसिक कंसेप्ट पता है। यहां पे जवाब है आपका डी, ऑल आर करेक्ट, सारे सही हैं।
सारे यहां पे सही हैं। तो बेसिकली ये जो कुछ प्रकार के क्वेश्चन होते हैं जो टेम्पल आर्किटेक्चर पर बेस्ड सवाल है, यहां पे आपकी फंडामेंटल नॉलेज चेक की जाती है कि बेसिकली उस आर्किटेक्चर के जो बेसिक फीचर्स है उसके बारे में आपको आइडिया है या नहीं। जैसे ये क्वेश्चन बेसिक जो फंडामेंटल फीचर है उस पर बेस्ड है। अब देखिए अर्ली टेम्पल, टेम्पल की बात करेंगे तो हमारे जो टेम्पल का जो स्ट्रक्चर जो स्टार्ट होता है, कहानी स्टार्ट होती है, तो अर्लीस्ट टेम्पल्स के एग्जांपल देखेंगे। बात करेंगे पहले नदर्न इंडिया की, बात करेंगे पहले नदर्न इंडिया की अर्लीस्ट टेम्पल। तो यहां पे देखिए आपके सामने इमेज में दशा, दशावतारा टेम्पल, दशावतारा टेम्पल विष्णु जी पर बेस्ड, विष्णु गॉड पर बेस्ड दशावतार टेम्पल, जो कि आपका देवगढ़, देवगढ़ में सिचुएटेड है, लोकेटेड है। देवगढ़ कहां पे है? ललितपुर डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश। देवगढ़ कहां लोकेटेड है? ललितपुर डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश, यूपी में। तो बेसिकली ये जो देवगढ़ में आपका दशावतारा विष्णु टेम्पल है, ये आपका fifth century BC, fifth century AD, fifth century AD में ये इसका निर्माण प्रारंभ हुआ, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ फिफ्थ सेंचुरी एडी में। तो ये टेम्पल आपका ये late Gupta period, late Gupta period, late Gupta period से एसोसिएटेड है, मतलब कि गुप्त काल में, गुप्त एरा में ये टेम्पल आपका दशावतार टेम्पल बनना स्टार्ट हुआ था गुप्त पीरियड में, गुप्त काल में। तो इस टेम्पल में एक खास बात यह है कि पंचयातन स्टाइल, पंचयातन देखिए बिल्कुल सिंपल एक स्ट्रक्चर है, स्टोन का बिल्ड स्ट्रक्चर, बिल्कुल सिंपल स्ट्रक्चर है, कोई ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज इंट्रिकेसीज यहां पे नहीं है, सिंप्लीफाइड फॉर्म में दिखेगा आपको। और चूंकि उस समय जो टेम्पल आर्किटेक्चर स्ट्रक्चरल फॉर्म, ये स्ट्रक्चरल फॉर्म है, ये रॉक कट केव नहीं है, ये स्टोन से फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर टेम्पल का बनाया गया है। This is the example of free standing structure. दूसरी बात, ये जो आपका जो टेम्पल है ये पंचयातन स्टाइल, पंचयातन स्टाइल में बनाया गया था। इसका मतलब क्या है पंचयातन का? पंचयातन मतलब पांच, पंचयातन मतलब पांच, मतलब एक मेन श्राइन है, main shrine, main idol god, idol principal god, main deity, और उसके पास चार, उसके साथ चार और, उसके साथ चार और सब्सिडरी श्राइन, उसके साथ चार और सब्सिडरी श्राइन जो कि प्राइम डेटी नहीं है। तो एक प्राइम गॉड प्रिंसिपल गॉड है और उसके साथ में चार आपके अदर गॉड्स भी है जिनको सब्सिडरी श्राइन बोला जाता है। तो पंचयातन श्राइन में जो मेन श्राइन है वो तो रेक्टेंगुलर प्लिंथ पे है और उसके साथ में चार स्मॉलर सब्सिडरी श्राइन जो है वो चार कॉर्नर्स पे, चार कॉर्नर्स पे है। तो चार प्लस एक पांच, ये बेसिकली इस, इस टेम्पल में इसका भी आपका जो फंडामेंटल है वो यहां से देखने को मिलता है।
Panchayatan style of temple architecture very important, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बेसिकली एक मेन प्रिंसिपल श्राइन है, उसके साथ चार श्राइन है, तो पंचयतन। अब देखिए ये चीज का यूजफुलनेस आपको पता लगेगा जब मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाऊंगा इसी लेक्चर में। देख सकते हैं यहां पे इस टेंपल में जो दशावतार टेंपल है, दशावतार टेंपल में एक क्वेश्चन एग्जाम में आया था, मैंने किसी पेपर में देखा था, उसमें पूछा था कि शेष, शेष नाग जो है या शेष शैया पे विष्णु का जिक्र था और पूछा था ये कौन से टेंपल आर्किटेक्चर या कौन से टेंपल में ये बेसिकली जो शेष, शेषयन जो मुद्रा है विष्णु जी की, ये कहां पे लोकेटेड है। तो बेसिकली ये दशावतार टेंपल जो देवगढ़ है, देवगढ़ में दशावतार टेंपल, वहीं पे हमको ये इमेज ये देखने को मिलती है। तो बेसिकली ये जो आपका विष्णु जी का, ये विष्णु जी का रिलीफ यहां पे शेष, शेषायन ऑन the south यहां पे देखने को मिलता है। तो ये इस तरह के सवाल भी एग्जाम में कई बार आ जाते हैं जब, जब, जब आपसे इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली उस टेंपल का डायरेक्टली नाम ना देकर उसकी, उसमें कोई इमेज मेंशन है, जैसे कि आर एस दो हजार अठारह, आर एस दो हजार अठारह मेंस, आर एस 2018 का जो मेंस का पेपर हुआ था, मेंस का paper number one, paper number one R S दो अठारह का जो पेपर हुआ उसका मेंस का पेपर नंबर वन, पहला सवाल, पहला सवाल था आपका अर्जुन पीनेंस, अर्जुन पीनेंस। सिर्फ ये पूछ लिया कि अर्जुन पीनेंस किससे जुड़ा हुआ है, किससे एसोसिएटेड है, उसका क्या मतलब है। तो अगर आपने टेंपल आर्किटेक्चर पढ़ा है, दो किताब निधि सिंघानिया पढ़ी, यदि आपने ये पढ़ा हमारा फाइन आर्ट के एनसीईआरटी, उसमें क्लियरली मेंशन था कि जो अर्जुन पिनेंस है ये महाबलीपुरम, महाबलीपुरम टेंपल। तो कई बार सवाल आपके डायरेक्टली टेंपल का नाम ना देके कोई पर्टिकुलरली बहुत इंपॉर्टेंट स्कल्पचर, कोई पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट इमेज जो उस मंदिर की पहचान होती है, उस पर आधारित सवाल पूछे गए हैं प्रीवियस कुछ EXAMS में। तो ये याद रखिएगा कि जब भी शेष नैया या विष्णु जी का जिक्र करेगा, ये दशावतार टेंपल की बात कर रहा है जो कि देवगढ़ ललितपुर यूपी में लोकेटेड है, लेट गुप्त पीरियड में बना है, फिफ्थ सेंचुरी एडी के अंत में और सिक्स सेंचुरी एडी के स्टार्टिंग में। ठीक है, ये इस इमेज से नोट करते चलें। अर्ली टेंपल, अर्ली टेंपल जो हमारे हुए हैं उनके कुछ और एग्जाम्पल, जो नदर्न इंडिया में अर्लीएस्ट टेंपल है उनके कुछ और एग्जाम्पल देखिए। यहां पे शिवा टेंपल, शिवा टेंपल जो कि शिवजी, जो प्राइम डेटी शिवजी है यहाँ पे, नचना कुथारा, नचना कुथारा याद रखिएगा, नचना कुथारा मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश, नचना कुथारा मध्य प्रदेश।
नचना गुथारा मध्य प्रदेश, यहां पर ये टेंपल लोकेटेड है। ये बिल्कुल सिंपलिस्टिक स्टाइल में, देखिए आर्किटेक्चर में कुछ भी कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं है, बिल्कुल सिंपली डिजाइंड है ये, ये टेंपल भी। तो ये भी जब मंदिरों को निर्माण हो रहा था टेंपल आर्किटेक्चर में, उसमें ये one of the earliest examples माने जाते हैं, चाहे वो देवगढ़ दशावतार टेंपल हो, चाहे आपका नचना गुथारा मध्य प्रदेश का ही एग्जाम्पल हो। जो टेंपल आर्किटेक्चर है उसका बेसिक लेआउट कैसा होता है, टेंपल आर्किटेक्चर का, टेंपल किसी भी टेंपल का जो स्ट्रक्चर की बात करते हैं, आर्किटेक्चर में पढ़ना क्या है आपको, आर्किटेक्चर में आपको स्ट्रक्चर के बारे में बेसिक बातें पता होनी चाहिए कि टेंपल का जो आर्किटेक्चर है, स्ट्रक्चर है, वो किस तरह से वर्गीकरण उसका किया गया है, उसके क्या सैलिएंट फीचर्स हैं। यहां पे देखिए जो बेसिक, एक बेसिक लेआउट मैंने टेंपल का रखा है आपके सामने, कई पार्ट्स नोट कर सकते हैं। यहां पे कलश की लोकेशन देखिए, अमलका क्या होता है, अमलका की लोकेशन, शिखर, शिखर किसको कहते हैं, मंडप, मंडप का क्या यहां सिग्निफिकेंस है, और देखिए अर्ध मंडप, अर्ध मंडप का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या होता है बेसिकली, और आपका गर्भगृह, गर्भगृह जहां पे कि principal shrine, principal shrine main deity, ये याद रखिए गर्भगृह, इसका मतलब जो प्रिंसिपल श्राइन होती है उसकी आइडल को जहां पे प्लेस किया जाता है, रखा जाता है, उसको बोलते हैं गर्भगृह। तो गर्भगृह मतलब जहां प्रिंसिपल डेटी की, जो प्रिंसिपल गॉड है, उनकी श्राइन को जहां पे स्थापित किया जाता है, गर्भगृह। और ये शिखर, अमलका, कलश, मंडपा, अर्थ मंडप बेसिक कंपोनेंट्स है टेम्पल आर्किटेक्चर के। तो बेसिक फॉर्म्स हिंदू टेम्पल, जब हिंदू टेम्पल की बात होती है तो टेम्पल आर्किटेक्चर में कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी है जिससे आपको परिचित होना पड़ेगा। यदि इससे फैमिलियर है तो कोई सवाल गलत नहीं होगा। नंबर वन, सैंक्शम का मतलब क्या है? सैंक्शम हिंदी में कहते हैं गर्भगृह, गर्भगृह। इसका लिटरली मतलब है वार्म हाउस, लिटरली मतलब वार्म हाउस। ये वो जगह, गर्भगृह वो, वो जगह है, सैंक्शम वो प्लेस है जहां पे प्रिंसिपल डेटी, जो मेन गॉड है, उसकी श्राइन को जहां पे लोकेट या प्लेस किया जाता है। सैंक्शम गर्भगृह का मतलब जो प्रिंसिपल डेटी मेन गॉड है उसकी श्राइन को जहां प्लेस किया जाता है। तो यहां पे एक स्मॉल क्यूबिकल, एक स्मॉल क्यूबिकल स्ट्रक्चर है, स्मॉल क्यूबिकल स्ट्रक्चर है जिसमें, जिसका सिंगल एंट्रेंस है, जिसका सिंगल एंट्रेंस, यहां पे देखिए एक स्मॉल क्यूबिकल स्ट्रक्चर जिसका सिंगल यहां पे एंट्रेंस, सिंगल एंट्रेंस है। That grew into a larger temple in time. Starting में जो था जहां प्रिंसिपल डेटी रखी जाती थी, बहुत स्मॉल सा चैम्बर, बहुत स्मॉल चैम्बर जहां पे प्रिंसिपल डेटी रखी जाती थी, उसके साथ समय के साथ में डेवलपमेंट होता गया और ये चैम्बर आपका स्मॉल से थोड़ा बड़ा होता गया और अब ये अच्छा खासा स्पेस रखता है। लेकिन स्टिल ये जो आपका प्रिंसिपल डेटी रखी जाती है गर्भगृह, इसकी जो वॉल साइज डायमेंशंस हैं वो एज कंपेयर टू मंडप हॉल बहुत कम है, याद रखिए। तो बेसिकली ये एक हाउस है जिसमें कि मेन डेटी, प्रिंसिपल डेटी की इमेज को रखा जाता है। दूसरी बात, entrance to temple which may be portico और Colonnade uh, uh, incorporates space for a large number of worshippers is known as mandapa hall. Basically ये हॉल, इसका मतलब मंडप का मतलब एक बड़ा सा हॉल, एक बड़े से हॉल में जब गर्भगृह से पहले, गर्भगृह से पहले बड़ा सा हॉल है जहां पे कि वर्शिपर, एक जो वर्शिप करने वाले लोग हैं हमारे वर्शिपर्स, वो इकट्ठे होते हैं, डेवोटी जहां पे गैदर होते हैं, डेवोटी जहां पे गैदर होते हैं। तो ये मंडपा बेसिकली एक बड़ा सा, it incorporates a very large space, very large number of worshippers और डिवोटी कैन गैदर। हॉल यहां पे देख सकते हैं मंडप, गर्भगृह से पहले ये मंडप, बड़ा सा हॉल, यहां पिलर्स भी हैं। तो ये बेसिकली बहुत से जो हमारे डेवोटी हैं, वर्शिपर हैं, जो गैदर होते हैं उस पर दर्शन करने के लिए। एक आपका है यहां पे free standing temples. Free standing का मतलब होता है जो रॉक कट केव से नहीं बने, जो रॉक कट केव से नहीं बने, जिनको स्टोन से या अदर, अदर हमारा जो स्टफ है उसे बनाया गया है, लेकिन चट्टानों से काटकर नहीं बनाए गए। फ्री स्टैंडिंग टेम्पल, यहां पे mountain like spire, mountain like spire, उसके उस पर देखेंगे टॉप पे mountain like spire type structure, ये है हमारा कर्विंग शिखर। यहां पे देखिए, this is, this is शिखर, एक माउंटेन लाइक स्पायर, एक माउंटेन लाइक स्पायर है एट the top of गर्भगृह, गर्भगृह के टॉप पे एक माउंटेन लाइक स्पायर, ये बेसिकली इसको हम कहते हैं शिखर। This is called curving, curve, curve, curve shape में है, that's why it is called curving shikhar. जब ये जो शिखर है आपका कर्व फॉर्म में तो मिलता है नॉर्दर्न इंडिया में, लेकिन सदर्न जो इंडिया है, southern India Dravidian architecture, Dravidian architecture में ये बेसिकली शिखर आपका जो है कर्विलिनियर शेप पे ना होके पिरामिडिकल, पिरामिडिकल शेप में, पिरामिड की तरह जब टावर शेप में होता है वो होता है हमारा सदर्न इंडिया में, इसको बोलते हैं विमान, उसको बोलते हैं उस समय विमाना। तो याद रखिएगा कि जब नॉर्दर्न इंडिया में टेम्पल आर्किटेक्चर की बात की जाती है तो उस समय जो कर्विलिनियर शिखर होता है ये कहलाता है शिखर, कर्विलिनियर शेप। और जब यही आपका ऑन the top of गर्भगृह ये जो स्ट्रक्चर है, जब ये पिरामिडिकल शेप में होगा, ये कहां नोटिस होगा? द्रविडियन आर्किटेक्चर सदर्न इंडिया में। तो शिखर तो नॉर्दर्न इंडिया में और विमान जो है, विमाना जो है वो आपका सदर्न इंडिया में। एक और होता है कंसेप्ट यहां पे वाहन, एक कंसेप्ट और है यहां पे वाहन। वाहन मतलब वो माउंट और वो व्हीकल, वो व्हीकल, वो व्हीकल जिसपे की basically main deity, principal deity, जो प्रिंसिपल डेटी है वो बेसिकली प्लेस की गई है, उनका वाहन है, उनका ट्रांसपोर्ट का, सिंपल शब्दों में जो प्रिंसिपल डेटी है उसका वाहन है, उसके ट्रांसपोर्ट का साधन है, ऐसा एक तरह से इसको सिंबलाइज किया गया है। यहां पे देखिए Sun temple Konark, sun temple Konark. आप क्लियर नोट कर सकते हैं कि यहां पे बेसिकली प्रिंसिपल डेटी के वाहन, उसके व्हीकल के रूप में ये इमेज क्लियरली साफ-साफ बताती है। तो वाहन का मतलब जो बेसिकली व्हीकल जो प्रिंसिपल डेटी को ले आ सके, ये चीज। तो ये कुछ बेसिक फंडामेंटल फीचर्स हैं हमारे टेम्पल आर्किटेक्चर में। स्टार्ट करते हैं पहले northern Indian temple, northern Indian Hindu style of temple architecture से। तो जो टेम्पल आर्किटेक्चर है उसकी कई प्रकार है, टेम्पल आर्किटेक्चर के कई प्रकार है। यहां पे आप देख सकते हैं पहली स्टाइल है नागर स्टाइल, फर्स्ट स्टाइल है हमारी नागर, पहली स्टाइल है Nagar style, Nagar style first Nagar style जो कि हमें नदर्न इंडिया मिलती है। बेसिकली यहां मिलेगा आपको between Himalaya and Vindhya, Himalaya mountain और विंध्य जो विंध्याज है, विंध्य विंध्याचल, हिमालय माउंटेन और विंध्याचल के बीच में जो टेम्पल आर्किटेक्चर है उसको हम कहते हैं नागर स्टाइल। दूसरी स्टाइल होती है आपकी Dravidian, second style is called Dravidian style. Dravidian style ये वो स्टाइल है जो कि जो कि सदर्न इंडिया में लोकेटेड है, between Krishna and Kaveri, Krishna और कावेरी नदी नदी के बीच में, कृष्णा और कावेरी नदी के बीच में जो टेम्पल स्टाइल है उसको बोलते हैं द्रविडियन स्टाइल। थर्ड है हमारा वेसर, थर्ड है हमारा वेसर स्टाइल, जो कि दोनों का, जो कि नागरा का और द्रविडियन स्टाइल का कॉम्बिनेशन, नागरा और द्रविडियन स्टाइल का मिक्सर, वो है हमारा Vesara hybrid style. This is also called hybrid style. यहां पे दोनों जो शैलियां हैं, द्रविड़ स्टाइल और आपकी नागर स्टाइल, उसका हाइब्रिडाइजेशन, उन दोनों के फीचर्स इसमें वेसर स्टाइल में इनकॉर्पोरेटेड है। तो ये चीज है basically Nagar style northern India में, सदर्न इंडिया में द्रविडियन स्टाइल है, वो है हमारा द्रविडियन आर्किटेक्चर। और जो दोनों का, जिसमें जिस स्टाइल में दोनों इस स्टाइल्स के कुछ फीचर्स हो, इनकॉर्पोरेट किए गए हो, हाइब्रिड हो, उसको बोलेंगे वेसर स्टाइल। यहां पे आप तीनों को इमेज फॉर्म में भी देख सकते हैं इस पर्टिकुलर इमेज में। तो देखिए तीनों जो स्टाइल हैं उनके कुछ फंडामेंटल डिफरेंसेस, तीनों को एक सिंगल स्लाइड में इन तीनों के मेन मेन डिफरेंसेस को मैंने यहां पे हाईलाइट करने की कोशिश की है। तो याद रखिएगा तीन style, Nagara, Nagar style, Dravidian style and third Vesara style. अब तीनों के डिफरेंसेस यहां पे नोट कर, करिए। नागर स्टाइल नदर्न इंडिया में, नदर्न इंडिया में basically UP, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Bihar, UP, MP, Bihar basically, और हमारे राजस्थान के भी कुछ हिस्से में दिखेगा आपको नागर स्टाइल ही नजर आएगा, एक्चुअली हिमालय से लेकर के और विंध्याचल में। तो ये हमारा नदर्न इंडिया में।
इसका पीरियड, नागर का पीरियड क्या है, जब ये डेवलप हुआ स्टार्ट होना, ये है आपका, देखिए जो हमारा ये दशावतार टेंपल है, दशावतार पहले टेंपल से पहले आपका उदयगिरी मध्य प्रदेश में और आपका सांची, सांची में स्तूप तो है ही, पर टेंपल का भी एक वहां पे एग्जांपल देखने को मिलता है, अर्लीस्ट टेंपल का। तो ये हमारा फोर्थ सेंचुरी, फोर्थ सेंचुरी या फिफ्थ सेंचुरी में, फिफ्थ सेंचुरी फोर्थ सेंचुरी में ये बेसिकली आपका नागर स्टाइल जो है वो स्टार्ट, उसका न्यूक्लियस जस्ट डेवलप होना स्टार्ट हो गई थी। बात करते हैं द्रविडियन आर्किटेक्चर की, ये मिलेगा आपको सदर्न इंडिया में, जैसा मैंने आपसे कहा कृष्णा और आपकी कावेरी, कृष्णा कावेरी या कृष्णा कन्याकुमारी के बीच में जो लोकेटेड लोकेशन है वहां पे मिलेगा Dravidian style of architecture. Seventh century AD, seventh century AD में ये स्टार्ट होता है। मैंने कहा आपको सिक्स सेंचुरी, सिक्स सेंचुरी के एंड में और या सेवेंथ सेंचुरी की स्टार्टिंग में ये बेसिकली आपका फ्लरिश होना स्टार्ट हो जाता है। कुछ एग्जांपल इसके सिक्स्थ सेंचुरी में भी देखने को मिलते हैं। उसके अलावा वेसर स्टाइल, वेसर स्टाइल ये मिलेगा आपको कर्नाटका में, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में कुछ एग्जांपल दिख जाएंगे। वेसर स्टाइल में क्या है, दोनों नागर और द्रविडियन स्टाइल का आपस में हाइब्रिडाइजेशन, दोनों स्टाइल के कुछ साइलेंट फीचर दोनों में इनकॉर्पोरेट किए गए हैं वेसर स्टाइल में। ये थर्ड से एट्थ सेंचुरी एडी, थर्ड से एट्थ सेंचुरी एडी के बीच में ये स्टाइल आपको दिखेगी वेसर स्टाइल। अब देखिए दोनों में और क्या डिफरेंसेस है। नागर स्टाइल में जो टार और शिखर है, मैंने कहा जो आपका मेन बेसिकली यहां पे नोट करें कि जैसे आपका जो मेन गर्भगृह है, गर्भगृह के ऊपर जो टॉप पे जो जिस तरह का वो शेप बनी हुई है वो बेसिकली लीनियर शेप में, एक तरह से कर्वी लीनियर, कर्वी लीनियर यहां पे तो टार और शिखर यहां पे curvilinear, curvilinear outline notice करेंगे उस स्ट्रक्चर में। जबकि जो शेप आपको दिखेगी गर्भगृह के ऊपर in the case of Dravidian architecture, ये है पिरामिडिकल, ये शेप है आपकी pyramidal, pyramidal shape, pyramidal shape यहां पे नोट करेंगे पिरामिडिकल शेप। तो step like, step like structure, pyramidal shape, vimana. और जो आपका जो वेसर स्टाइल है यहां पे दोनों के हाइब्रिड फीचर्स वो इस जगह मिलेंगे। तीसरी बात, नागर स्टाइल में जो पिलर्स हैं, टेम्पल्स में पिलर्स आपको ज्यादा नहीं मिलेंगे। नागर स्टाइल में जो पिलर्स है ना, वो पिलर्स आपको मंडप में उतने नहीं मिलेंगे। लेकिन जो द्रविडियन स्टाइल है यहां पे पिलर्स प्रोमिनेंट फीचर है। द्रविडियन स्टाइल में पिलर्स, मंडप, मंडपा में पिलर्स प्रोमिनेंट फीचर है in the case of Dravidian, but not in the case of Nagar style.
पिलर्स आपके वेसर स्टाइल में, मैंने कहा दोनों का हाइब्रिडाइजेशन है, तो यहां पे पिलर्स आपको दिख जाएंगे वेसर स्टाइल में। एक और बात, गोपुराम। गोपुराम क्या होता है? गोपुराम होता है जब टेंपल में एंटर करते हैं एक बहुत बड़ा गेटवे, जब टेंपल में एंटर करते हैं तो एंटर करने जो मेन जो आपकी जो टेम्प जो बॉडी है टेंपल का जो स्ट्रक्चर है उसका मेन गेट, मेन गेट से जब एंटर कर रहे हो तो यदि वो बहुत बड़ा आपका स्ट्रक्चर है, गेटवे है, उसको बोलते हैं गोपुरम। तो गोपुरम जैसे स्ट्रक्चर बड़े लार्ज गेटवे वो आपको नागर स्टाइल में नजर नहीं आते, लेकिन गोपुरम जो स्ट्रक्चर है आपका लार्ज गेटवे बड़े साइज का, ये आपको दिख जाएगा द्रविडियन स्टाइल में। और वेसर स्टाइल में चूंकि यहां पे कॉम्बिनेशन है तो कुछ टेम्पल्स में तो मिलेगा गोपुरम, कुछ टेम्पल में गोपुरम नहीं मिलेगा। तो गोपुरम क्या है, एक लार्ज गेटवे है at the entrance of the temple, at the entrance of the temple, जो आपको नागर स्टाइल में नहीं मिलता, लार्ज गेटवे द्रविडियन स्टाइल में मिलता है। और हमारा वेसर स्टाइल जो कि कॉम्बिनेशन हाइब्रिडेशन है, यहां पर भी कुछ में मिलता है कुछ में नहीं मिलता है। Water tank, water tank, water tank जो है जिसका पर्पस है उस पानी का सैक्रेड यूज, उस वाटर का सैक्रेड यूज। तो वाटर टैंक आपको जरूरी नहीं है कि नगर स्टाइल मिले, वाटर टैंक जरूरी नहीं है कि मिले, लेकिन आपको द्रविडियन स्टाइल में वाटर टैंक जिस पानी का यूज सैक्रेड पर्पस से किया जाता है द्रविडियन स्टाइल में आपको जरूर मिलेगा। तो वाटर टैंक जरूर मिलेगा, ये सैलिएंट फीचर है द्रविडियन स्टाइल का। लेकिन नागर स्टाइल में ऐसा हो भी सकता है, नहीं भी, may be may not be, कोई असेंशियल कंडीशन नहीं है, बट द्रविडियन स्टाइल में it is essential condition, वहां पे आपको मिलेगा ही मिलेगा this water tank. Water tank Vesara style में भी चूंकि कॉम्बिनेशन है तो मिल भी सकता है, नहीं मिल सकता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो आप नोट कर लीजिए। अगर कॉपी में लिख रहे हैं, डायरी में लिख रहे हैं, नोटबुक में लिख रहे हैं, तो एक टेबल बनाइए और point by point, point by point, 1 2 3 4 5, मैंने बहुत बेसिक पॉइंट डिस्कस किए हैं आपसे। टेम्पल आर्किटेक्चर की तीन category, Nagara style, Dravidian style, Vesara style, उन तीनों में फंडामेंटल क्या डिफरेंसेस है वो यहां से नोट कर लीजिए। बेसिक सी बात है, कोई टफ नहीं है। देखिए नागर स्टाइल, यहां पे जो मैंने आपको अभी बात कही, नागर स्टाइल में देखेंगे यहां पे ये एक आपका curvilinear structure, curvilinear structure. In the case of Dravidian style में देखेंगे यहां पे पिरामिड टाइप का ये स्ट्रक्चर आपका थोड़ा सा पिरामिड टाइप का स्टेप लाइक स्ट्रक्चर है। द्रविडियन में ये पिरामिड टाइप का स्ट्रक्चर है, जबकि जो आपका नागर स्टाइल में ये कर्विलिनियर है। और वेसर स्टाइल में दोनों का कॉम्बिनेशन, कुछ फीचर इसके हैं और कुछ फीचर द्रविडियन के भी है। यहां पे वेसर स्टाइल क्लियरली इस इमेज से तीनों के फंडामेंटल डिफरेंसेस को आप आराम से नोट कर सकते हैं।
तो अब हम एक एक करके ये दो जो हमारी मेन स्टाइल है, नागर स्टाइल और द्रविडियन स्टाइल, जिसपे कि पूरा टेम्पल आर्किटेक्चर चैप्टर ही पूरा बेस्ड है, इसके और कुछ बातों पे बात कर लेते हैं बेसिक्स, बेसिक्स पे, ताकि एग्जाम में कैसा भी क्वेश्चन आए आपका गलत ना हो। देखिए नागर स्टाइल जो है, नागर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, जो नागर स्टाइल है नदर्न इंडिया में, इसके अगेन, इसके अगेन तीन जो है सब कंपोनेंट, सब डिवीजन। तो जो हमारा नागर स्टाइल है नदर्न इंडिया की जो टेम्पल आर्किटेक्चर, इसके अगेन तीन basic components, first Latina, second Phamsana, third Vallabhi. याद रखिएगा ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं। लोग मुझसे पूछ रहे थे आर्ट एंड कल्चर में कैसे क्वेश्चन बनते हैं, ऐसे पूछेगा आपसे, in temple architecture Latina is associated with first Dravidian architecture, second Nagar style, third Vesara style, fourth none of these. तो अगर आपने टेम्पल आर्किटेक्चर में हर स्टाइल का बेसिक्स क्लियर किया है तो सवाल कैसा भी घुमा फिरा के आ जाए, you will be in the position to attempt correctly. तो यहां पे नागर स्टाइल के तीन हमारे फीचर्स हैं, लैटिना, फार्मसाना, वल्लभी। लैटिना, फार्मसाना, वल्लभी, ये है आपका एलपीवी, लैटिना, फार्मसाना, वल्लभी, तीन हमारे बेसिक जो हैं इसके सब डिविजन्स नागर स्टाइल के। तो लैटिना को हम एक और नाम कहते हैं रेखा प्रसादा। लैटिना जो सब डिवीजन है नागर स्टाइल का, इसका एक और नाम है रेखा प्रसादा। लैटिना जो नाम है बेसिकली मोस्ट कॉमन नेम है सिंपल शिखर। यहां पे मिलेगा आपको सिंपल शिखर, एकदम सिंपलेस्ट फॉर्म में शिखर दिखेगा in the case of Latina, which is a square at the base. Base होगा आपका स्क्वायर, बेस होगा square, and whose walls curve और slope inward to a point on top is called Latina और दी रेखा प्रसादा टाइप। देख सकते हैं यहां पे स्क्वायर क्या है आपका, जो बेस है, जो बेस है वो तो स्क्वायर है, बेस आपका स्क्वायर है, उसके ऊपर यहां पे एक कर्विलिनियर सिंपल टाइप का कर्विलिनियर स्ट्रक्चर, और ये इनवर्ड, ये बेसिकली मैंने यहां वर्ड नोट लिखा है आपके सामने कि स्लोप यहां पे कैसा है, या तो कर्व है, वॉल कर्व है, या स्लोप इनवर्ड है, अंदर की तरफ।
जो स्लोप है वो अंदर की तरफ, slope inward, slope inward to a point on top, slope inward to a point on top, inward से आके ऊपर जाके ये पॉइंट इस पे कन्वर्ज हो रहा है। Latina type, Latina type Nagar style of architecture में। तो यहां पे स्लोप इनवर्ड है to a point on top, इसको लैटिना, इसको रेखा प्रसाद, इसको रेखा प्रसाद टाइप भी कहा जाता है, रेखा प्रसाद टाइप भी इसको कहा जाता है। It is mainly used for housing garbhagriha. इसका मेन यूज जो गर्भगृह है, जहां पे प्रिंसिपल डेटी, मेन डेटी रखी जाती है, उसके ऊपर, उसके टॉप पे देखेंगे तो आपको लैटिना जो है शिखर दिखेगा। तो ये बेसिकली जो वर्गीकरण किया गया नागर स्टाइल का, शिखर की जो स्ट्रक्चर है, शिखर की शेप है, उस पर आधारित है। तो यहां पे गर्भगृह दिखेगा आपको इसके नीचे, beneath the, beneath this Latina structure. First, second हमारा है Phamsana. Second is called Phamsana. Again temple architecture में नागर स्टाइल का एक सब डिवीजन है फार्मसाना। तो इसमें क्या फर्क है, देखिए ये इमेज देखिए, पहले पहले आप इमेज नोट कीजिए। इस इमेज में और जो मैंने पहले इमेज दिखाई आपको लैटिना की, उसमें आपको एक डिफरेंस दिखेगा। इस इमेज में देखेंगे तो आपको दिखेंगे स्ट्रक्चर थोड़े से ब्रॉडर है, जो टॉप है थोड़ा सा ब्रॉडर है, चौड़ा है, broader and shorter than the Latina. चौड़ा तो है लेकिन हाइट में कम है, हाइट में कम है, तो ब्रॉडर है but shorter than Latina, shorter than Latina type. Their roof is composed of several slabs. यहां पे रूफ्स कैसी है, ये स्लैब्स की शेप में, स्लैब्स की शेप में रूफ है। That gently rise to a point. यहां पर भी सिंगल पॉइंट पे राइज हो रहा है लेकिन वो स्लैब्स की फॉर्म में राइज हो रहा है। Over the centre of the building, उस बिल्डिंग के सेंटर से आपका टॉप पे स्लैब्स की फॉर्म में वो राइज होके जा रहा है। Unlike the Latina one which looks like a sharping tower. Latina में क्या था, चूंकि वो कर्विलिनियर शेप था तो वो ऐसा लगता था कि एक टार की तरह, शार्प टार, लेकिन यहां पे स्लैब्स की फॉर्म में ब्रॉडर शेप है, ये पॉइंट पे जाके कन्वर्ज हो रहा है। फार्मसाना रूफ don't curve, यहां पे कर्व आपको नहीं दिखेगा, कर्व नहीं दिखेगा, स्लैब्स की फॉर्म में रहेगा। और जो बेसिकली, अ, आपको स्लोप दिखेगा, एक अगर आप ज्वाइन करेंगे तो स्ट्रेट लाइन, एक स्लैब उसके ऊपर एक और स्लैब, उसके ऊपर एक और स्लैब, तो स्लैब की जो विड्थ है वो हाइट के साथ में कम होती आ रही है, स्लैब की विड्थ हाइट के साथ में कम होती आ रही है। तो बेसिकली क्या होगा, एक अगर ज्वाइन करेंगे तो आपको straight incline line, straight incline line नजर आएगी in the case of Phamsana.
In many northern Indian temples, बहुत सारे नदर्न इंडियन टेम्पल्स में the Phamsana type is used for mandapa. Phamsana type को यूज करते हैं मंडप के लिए, फार्मसाना टाइप यूज किया जाता है। लेटिना था आपका गर्भगृह के लिए, लेटिना था गर्भगृह के लिए, फार्मसाना टाइप में मंडप के लिए जो बड़ा हॉल है जहां पे डेवोटी, जो डेवोटीज हैं, जो हमारे बेसिकली, अ, फॉलोअर्स हैं, जो गॉड को मानते हैं, वो गैदर होते हैं मंडपा। तो ये मंडपा के ऊपर आपको दिखेगा this type of Phamsana structure, while the main garbhagriha is housed in the Latina building, जैसा कि मैंने प्रीवियस स्लाइड में आपको बताया। Third sub division, third sub component Nagar style का है Vallabhi. Vallabhi third sub component sub division Nagar style of architecture का। तो यहां पे क्या है, यहां दिखेगा आपको रेक्टेंगुलर बिल्डिंग्स, यहां पे रेक्टेंगुलर बिल्डिंग्स है with a roof that rises in a vaulted chamber. ये बात याद रखिएगा, वॉल्टेड चैम्बर जो रूफ है it rises into a vaulted chamber, जो रूफ है वो राइज करती है इनटू ए वॉल्टेड चैम्बर। ये डिफरेंस है इसमें लैटिना में फार्मसाना में। यहां पे रूफ राइज कर रही है इनटू ए वॉल्टेड चैम्बर, जैसा कि आप यहां पे इस इमेज में नोट करते चलें। The edge of the vaulted chamber is round, उसका एज राउंड है लाइक the bamboo, bamboo की तरह इसका एज जो है वो राउंड है। That would have been drawn by the bullocks in ancient time. जैसे आपने देखे होंगे जो wooden, wooden wagons, bullock cart, bullock cart, उसका जो वुडन वैगन होते थे, वुडन वैगन्स, तो वहां पे कुछ इस तरह का आपको वॉल्टेड चैम्बर उस टाइम से सिमिलर मिलता हुआ दिखेगा। तो यहां पे जो रूफ्स है ये राइज होके into a vaulted chamber merge हो रही है। The form of this temple is influenced by the ancient building forms that were already in existence. उस समय, उस समय जब ये टेंपल बन रहे थे, उस समय जो बिल्डिंग्स, उस समय जो बिल्डिंग्स अस्तित्व में थी, उन बिल्डिंग्स में जिस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता था टॉप पर, उससे ये स्ट्रक्चर इन्फ्लुएंस्ड है, उससे ये स्ट्रक्चर इन्फ्लुएंस्ड है। तो याद रखिएगा, जब भी वॉल्टेड चैम्बर चेक करो, समझ लेना वल्लभी स्टाइल की बात कर रहा है, जो कि आपका नागर स्टाइल का एक सब कंपोनेंट है। देखिए नागर स्टाइल नदर्न इंडिया में जब टेम्पल्स की बात की जाती है तो कई सारे आर्किटेक्चर के एग्जाम्पल सामने आते हैं, कई सारे नाम आते हैं, जैसा कि हमने दश अवतार देख लिया, देवगढ़ देख लिया, ठीक है, हमने नाचना कथुरा वाला जो मध्य प्रदेश का है उसको भी नोट कर लिया, अब यहां पे खजुराहो के टेम्पल, खजुराहो के टेम्पल भी नागर स्टाइल का एक मैग्निफिसेंट, एक बेहतरीन एग्जाम्पल। नागर स्टाइल का खजुराहो टेम्पल एक बहुत ही मैग्निफिसेंट बेहतरीन एग्जाम्पल। तो ये टेम्पल उस आर्किटेक्चर का ही है। अब इस आर्किटेक्चर में ये, ये जो, जो आपका ये आर्ट एंड कल्चर है, यहां पे आपको ये भी जानना रहेगा कि आर्किटेक्चर के टाइप्स कैसे है, कैसे बना, कौन सा मटेरियल यूज हुआ, बेसिक बात। प्लस वो टेम्पल किसने बनवाया, वो आर्किटेक्चर किसने बनवाया, कौन से डायनेस्टी, कौन से किंग के समय वो टेम्पल का निर्माण हुआ। तो इस तरह के सवाल भी आर्ट और कल्चर में बनते हैं। यदि आर्किटेक्चर की बात कर रहा है, पेंटिंग की बात कर रहा है, म्यूजिक की बात कर रहा है, तो किस राजा के समय, किस डायनेस्टी के टाइम पे वो बेसिकली आपका एकदम बूमिंग पीरियड था, किसके टाइम पर वो चीज हो रही थी। तो जो हमारा खजुराहो टेम्पल है, खजुराहो जो एक group of temples, it is a group of temple Khajuraho में। तो यहां पे एक एग्जांपल है Lakshmana temple, example Lakshmana temple, Lakshman temple Khajuraho का, डेडिकेटेड टू विष्णु, ये गॉड विष्णु को, Lakshmana temple dedicated to god Vishnu. इसका निर्माण होता है 954 एडी, 954 मतलब tenth century AD, tenth century AD in the year nine nine five four ये लक्ष्मण टेम्पल खजुराहो वाला अस्तित्व में आता है। किसने बनवाया, किसने बनवाया? बहुत फेमस किंग है Chandela king, Chandela kings, very famous king, जिन्होंने कि इस, इस टेम्पल का निर्माण करवाया था। ठीक है, तो ये नागर स्टाइल में बना हुआ टेम्पल है। और ये देखेंगे आप यहां पे, तो एक इसको इस पे पहुंचने के लिए, इस पे पहुंचने के लिए आपको यहां पे स्टेयर्स का यूज करना पड़ेगा, पहुंचने के लिए यूज करना पड़ेगा स्टेयर्स का। You have to use stairs to reach over there, आपको स्टेयर का यूज करना पड़ेगा यहां पे पहुंचने के लिए। तो देख सकते हैं कि बेसिकली जो टेम्पल है वो आपका यहां पे, अ, जो है can be accessed by the stair, stair से इसको आप एक्सेस कर सकते हैं, नंबर एक। दूसरी बात, there are four small temples in the corners. Panchayatan style यहां भी देखने को मिलती है। मेन टेम्पल, मेन टेम्पल के चारों तरफ surrounded four small temples, main temple के चारों तरफ surrounded four small temple for subsidiary shrine. तो पंचायतन स्टाइल यहां पे देखने को मिलेगी, ठीक है। और आपका जो रूफ है, जो टॉप है, वो मिलेगा आपको पिरामिडिकल कर्विलिनियर, कर्विलिनियर शेप में, emphasizing the temple's vertical thrust ending in a horizontal fluted disc. यहां पर जो फ्लूटेड डिस्क है, जो देख रहे हैं, इसको बोलते हैं अमलक। जो ये ऊपर एक सर्कुलर स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं अमलक, जहां पे शिखर जो है आपका जाके कन्वर्ज होता है, इसको बोलते हैं अमलक। जैसा कि आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। क्राउनिंग एलिमेंट अमलक है और कलश, इसके ऊपर आपका कलश, इसके ऊपर कलश, जो कि मैंने बताया आपको। तो ये खजुराहो टेम्पल में सारे नागर स्टाइल के जो बेसिक फीचर्स हैं इस टेम्पल में मिलते हैं। तो नोट यहां पर ये करना है कि लक्ष्मण टेम्पल जो है वो गॉड विष्णु पे डेडिकेटेड है, और नागर स्टाइल का एग्जाम्पल है। कब बना? 954 एडी में। किसने बनाया? चंडेला किंग। चंडेला किंग ने इसका निर्माण करवाया। तो ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है, इन सारी बातों को नोट करते चलें। दूसरा, खजुराहो टेम्पल में और भी बहुत सारे टेम्पल हैं, और भी बहुत टेम्पल, जैसे कि एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको मैं, Kandariya Mahadev temple, Mahadev temple, Mahadev temple, ये भी बेसिकली आपका एग्जाम्पल किसका है? ये विष्णु पे ना होके शिव जी पे बेस्ड है महादेव टेम्पल। ये खजुराहो में है। ये टेम्पल आर्किटेक्चर का एपिटोम माना जाता है, मतलब इसमें अच्छा खासा आर्किटेक्चर के सारे फीचर्स का इस्तेमाल किया गया है। दूसरी बात, ये बेसिकली आपका यहां पे देखेंगे स्कल्पचर, यहां पे स्कल्पचर, इस टेम्पल में जो स्कल्पचर है उनका स्ट्रक्चर मैसिव है। जो स्कल्पचर यूज किए गए हैं टेम्पल में वो मैसिव है, मैग्निफिसेंट है। जो स्कल्पचर यूज किए गए हैं यहां पे वो मैसिव है। यहां पे आप सारे फीचर्स सेंट्रल इंडियन टेम्पल के जो मिडिवल पीरियड में जितने फीचर्स थे उस समय, जो अस्तित्व, सारे के सारे आपको फीचर यहां पे दिख जाएंगे इस महादेव टेम्पल खजुराहो में। खजुराहो टेम्पल आप जानते हैं कि extensive erotic sculpture, erotic sculpture के लिए बहुत फेमस है, हम सब जानते हैं खजुराहो टेम्पल। यहां पे आपको जो ह्यूमन को एक्सपीरियंस किया गया है वो spiritual pursuit, spiritual pursuit and it is seen as a part of a larger cosmic whole. Human को as a part of larger cosmic whole ऐसा बताया गया है in the case of Khajuraho temple. Khajuraho लेकिन फेमस है आपके एक्सटेंसिव इरोटिक स्कल्पचर के लिए। खजुराहो टेम्पल यहाँ पे देखेंगे आप highly stylish, highly stylish temple है। यहाँ पे जो फीचर्स दिखेंगे आपको ह्यूमन के जो बनाए गए हैं, sharp nose, sharp nose, prominent chin, prominent chin, sharp nose, long slanting eyes, long slanting eyes plus long eyebrows. तो ये features, sharp nose, prominent chins, long slanting eyes and eyebrows. तो कई टेम्पल ऐसे हैं यहाँ पे खजुराहो में जो पर्टिकुलरली डिवोटेड हैं, डेडिकेटेड हैं टू दी हिंदू गॉड। अधिकतर जो टेम्पल्स हैं वो हिंदू गॉड लाइक विष्णु जी, शिव जी पर डेडिकेटेड है मैक्सिमम टेम्पल। लेकिन, लेकिन कुछ टेम्पल ऐसे हैं यहाँ पे जो जैन, जैन धर्म पर भी आधारित टेम्पल आपको दिख जाएंगे खजुराहो के अंदर। तो लोग सोचते हैं कि खजुराहो टेम्पल सिर्फ हिंदू गॉड्स के लिए है, मैक्सिमम गॉड्स तो हिंदू है, लेकिन यहां पे कुछ टेम्पल ऐसे भी हैं जो जैन धर्म पर भी आधारित है, इस बात को याद रखना। जबकि योगिनी टेम्पल, योगिनी टेम्पल भी दिख जाएगा आपको, गॉडेस का टेम्पल, गॉडेस का टेम्पल भी दिख जाएगा जैन धर्म के साथ साथ। टेंथ सेंचुरी में निर्माण हुआ इसका। This is temple of small square shrines of रफली ह्यून ग्रेनाइट, ग्रेनाइट ब्लॉक्स का।
ग्रेनाइट, ग्रेनाइट ब्लॉक्स का यहां पे इस्तेमाल किया गया था इस टेम्पल के निर्माण में। Each dedicated to the goddess associated with the rise of tantric worship. और देखिए यहां पे तांत्रिक, तांत्रिक विद्या, तांत्रिक वर्शिप, वर्शिप उसका भी जिक्र, वो बेसिकली वो भी आप उस पर आधारित टेम्पल भी दिख जाएंगे। तो तांत्रिक वर्शिप वाले टेम्पल जो कि है गॉडेस, गॉडेस पर बेस्ड, जैन धर्म पर बेस्ड। तो हिंदू गॉड तो प्राइम है, पर साथ में इन पर बेस्ड टेम्पल भी हमें खजुराहो के अंदर दिखते हैं। तो इसीलिए क्वेश्चन खजुराहो टेम्पल का आता है, तो ये मत सोचना कि सिर्फ हिंदू गॉड पे, हिंदू गॉड के साथ साथ जैन टेम्पल्स भी हैं, प्लस गॉडेस की भी हैं। कुछ टेम्पल तांत्रिक विद्या, तांत्रिक वर्कशॉप पर भी, वर्शिप पर भी आधारित है, जैसा कि इस स्लाइड में आप नोट कर सकते हैं। देखिए यूपीएससी में यूपीएससी प्री 2014, यूपीएससी प्री 2014, इस तरह के सवाल आपके कई लोग पूछे सर एग्जाम में सवाल किस तरह के आएंगे, सवाल किस तरह के आएंगे, वो मैंने एक नमूना आपको दिया है, यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है, इस तरह के सवाल आएंगे। बिल्कुल दीपक शर्मा जी, एसएससी सीजीएल और आरएस की तैयारी आप साथ में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहां पे बिल्कुल सही कह रहे हैं कि आप जो है मतलब आरएस की, एसएससी की, यूपीएससी तीनों की तैयारी। देखिए मेरा यह मानना है कि एसएससी हो, आरएस और यूपीएससी कोई भी एग्जाम दे रहे हो, यूपीएससी में भी कंसेप्चुअल चीजें रहती हैं, लेकिन आजकल आरएस के पेपर में भी बल्कि एसएससी में भी थोड़े से सवाल कॉम्प्लेक्स लाइन पे होते जा रहे हैं। वो दौर नहीं रहा, वो जमाना नहीं रहा जो 2013 से पहले हुआ करता था। आरएस में one liner straight forward question आया करते थे, लेकिन आज के समय आरएस परीक्षा आप पेपर देखिए 2018 का, आप पेपर देखिए 2016 का, दीपक जी पेपर देखिएगा आरएस का, और एसएससी के पेपर देखिए। चूंकि डिमांड सप्लाई का मिसमैच है, हमारे देश में बड़ा दुर्भाग्य है कि सरकारी भर्तियां काफी कम आती हैं, उम्मीदवार फॉर्म भरने वाले ज्यादा हैं, तो एक मिसमैच, एक बहुत बड़ा गैप है, उस वजह से दिक्कत है। सरकार को ज्यादा भर्ती निकालनी चाहिए ताकि हमारे यहाँ पे जो यूथ भारी संख्या में जो ग्रेजुएट होते हैं, इंजीनियरिंग कॉलेज से पास होते हैं या मेडिकल कॉलेज से होते हैं, तमाम हमारे अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं, वहां से ग्रेजुएशन करते हैं, लेकिन उनके वनस्पत वैकेंसी आती है कम और कंपटीशन लगातार बढ़ रहा है। हर साल आपको वो लड़के भी मिल जाएंगे जो पिछली बार किसी एक दो नंबर से रुक गए या उनको सर्विस मिल गई, उनको अच्छी मन मुताबिक नहीं मिली, दोबारा देना है प्रॉपर सर्विस में आने के लिए, तो कंपटीशन टाइट है। इसी वजह से मेरा यह मानना है चाहे एसएससी हो, चाहे आरएस हो, चाहे यूपीएससी हो, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, तीनों एग्जामों में यदि आप बेसिक बेसिक प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे, फंडामेंटल चीजों को याद रखेंगे, हर एग्जाम फायदा मिलेगा, हर एग्जाम में आपको फायदा मिलेगा। तो ये कहना कि तैयारी ras की कर रहा हूं यूपीएससी की नहीं, ऐसा नहीं है। आप दोनों को साथ में लेके चलो, कंपटीशन का भरोसा नहीं होता। ras की भर्ती दो तीन साल आप देख ही रहे हैं, टाइम लगता है कंप्लीट होने में। यूपीएससी में कंपटीशन थोड़ा पेपर का नेचर टफ रहता है, लेकिन यूपीएससी टाइम बाउंड मैनर में एग्जाम करवा लेता है। तो आपको अपनी तैयारी इस तरह रखनी चाहिए कि जहां पर भी बेटर अपॉर्चुनिटी मिले वहां पे आपको फायदा मिल जाए इस बेरोजगार, बेरोजगारी युग, बेरोजगार के काल में। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि तैयारी इस तरह कीजिए कि किसी ना किसी एग्जाम में आपको सफलता मिले। हम प्रयास करते रहेंगे अपने लेक्चर के थ्रू कि आपको बेटर से बेटर कंटेंट, बेटर से बेटर क्वालिटी प्रोवाइड किया जा सके Unacademy के इस मंच पे। तो फ्रेंड देखिए, यूपीएससी प्री, अब आपने जो मैंने अब तक पढ़ा है, आपको जो अब तक पढ़ा है मैंने, उससे यूपीएससी के सवाल भी आप हल कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। यूपीएससी के प्री के सवाल भी हल कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बेसिक चीजों को अगर कंसेप्ट याद है तो कोई भी सवाल हो, यूपीएससी का हो, एसएससी का हो, RPSC का हो, किसी अदर स्टेट Psc का हो, you can solve, acf/fro का पेपर हो। तो सवाल यह है कि कल्चर हिस्ट्री ऑफ इंडिया में पंचायतन, पंचायतन जो स्टाइल है उससे क्या समझते हैं? यह सवाल यूपीएससी प्री में चौदह में पूछा गया। पंचायतन से क्या समझते हैं? देखिए ऑप्शन देखिए, असेंबली ऑफ विलेज एल्डर्स। अब ये पंचायतन से दिमाग में कंफ्यूजन होता है, अरे ये तो पंचायत की बात कर रहा है, ये तो पंचायत की बात कर रहा है। लोगों ने ये भी मैंने देखा था उस समय, लोगों ने ये भी ऑप्शन टिक कर दिया था, जो तुक्केबाजी से, गैस वर्क से, मास्टर गिरी से सवाल कई बार गलत हो जाते हैं। लोगों ने पंचायतन को पढ़ लिया पंचायत और यहां पे ए मार दिया, जो कि गलत, ये चीज गलत। दूसरा, क्या ये रिलीजियस सेक्ट है? अगर तुक्केबाजी में लोगों ने, हाँ हो सकता है कि धर्म की बात हो, लेकिन ये भी नहीं है, गलत। अभी मैंने बताया था आपको पंचायतन का मतलब प्रिंसिपल श्राइन, मेन श्राइन और उसके साथ में चार अदर सब्सिडरी श्राइन। तो ये टेम्पल आर्किटेक्चर का एक एग्जाम्पल है, it is example of temple architecture. तो बेसिकली ये सी जो है, C, it is the correct answer. Again बोलूंगा, मास्टरगिरी से, तुक्केबाजी से, गैस वर्क से हर सवाल सही नहीं होता, हर सवाल सही नहीं होता। इस जब तक बेसिक कोर कंसेप्ट नहीं पता हो, तुक्केबाजी कई बार नेगेटिव मार्किंग करवा देती है। तो यहां पर जवाब सी है, अगर आपने पढ़ा है आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ये सवाल यूपीएससी प्री 14 में पूछा गया था। तो हमने अभी आपका नागर स्टाइल के साइलेंट फीचर देख लिए, नागर स्टाइल के कुछ एग्जाम्पल्स टेम्पल्स के थ्रू भी देख लिए। अब हमारा नेक्स्ट पड़ाव रहेगा द्रविडियन आर्किटेक्चर पे, द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, इसको और चर्चा कर लेते हैं, ये और इंपॉर्टेंट है। देखिए वो तो आया था आपका फोर्थ सेंचुरी में और फिफ्थ सेंचुरी में नागर स्टाइल। द्रविडियन थोड़ा सा लेट, थोड़ा ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लेट आया। ये आपका आता है सिक्स सेंचुरी के एंड में या सेवन सेंचुरी के पीरियड में आपका द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर।
ये, ये हम इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले देखिए, ये एक बेसिकली उस स्लाइड पे जाने से पहले यहां पे एक लेआउट देखिए, ये द्रविडियन आर्किटेक्चर है। ये आपको एक, एक इमेज दिखा रही है अपने आप में द्रविडियन आर्किटेक्चर के बारे में काफी कुछ बताएगी। तो द्रविडियन आर्किटेक्चर के सैलिएंट फीचर्स क्या हैं वो देखते हैं, एक एक करके सारी बातों बात करें। देखिए यहां पे क्या है आपका गोपुरम। मैंने क्या कहा था आपसे, जब टेंपल में अपन एंटर करते हैं तो एक होता है लार्ज गेटवे, लार्ज गेटवे जो कि नागर स्टाइल में नहीं था, नागर स्टाइल में नहीं था, लेकिन द्रविडियन स्टाइल में, द्रविडियन स्टाइल में आपको लार्ज गेटवे दिख जाएगा। तो गोपुरम जो है एक इंपॉर्टेंट सैलिएंट फीचर है द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर का, नंबर वन। दूसरी बात, फिर आप एंटर करके आते हैं, एक बड़ा सा ग्राउंड दिखेगा आपको। चाहे आप साउथ में आके तमाम एग्जाम्पल महाबलीपुरम किसी भी टेंपल में जाइए साउथ में, वहां पे आपको इस तरह का स्ट्रक्चर दिखेगा, बेसिकली स्ट्रक्चर साउथ में एक बड़ा सा प्लान एरिया, बड़ा सा ग्राउंड, वहां एंटर करेंगे, वहां मिलेगा आपको मंडप। मंडप क्या है, एक बड़ा हॉल है। मंडप मींस ए लार्ज हॉल जिसमें कि कई सारे वर्शिपर्स डेवोटी गैदर होते हैं। उसके बाद आप एंटर करोगे यहां पे गर्भगृह। गर्भगृह क्या है, जहां पे प्रिंसिपल डेटी लोकेटेड है। ये फेस जो इसकी शेप है पिरामिडिकल, पिरामिडिकल स्ट्रक्चर, पिरामिडिकल स्ट्रक्चर, इसको क्या बोलते हैं, विमाना। इसको बोलेंगे यहां पे विमाना। वहां पे क्या बोलते थे, शिखर, हिंदी के सो नगर शिखर। उसके ऊपर यह है आपका, यहां पे शिखर है, वो शिखर मतलब इस टॉप पोजीशन को बोला गया है, जबकि वहां पे शिखर क्या था, वो कर्विलिनियर शेप। तो यहां पे विमान, गर्भगृह, मंडप, गोपुरम, बेसिक चीज यहां पे नोट करते चलें द्रविडियन आर्किटेक्चर की। अब इस जो द्रविडियन आर्किटेक्चर है के सैलिएंट फीचर्स क्या है वो देखते हैं। पहला, this temple is enclosed within a compound wall. एक बड़ी सी दीवार, बड़ी सी कंपाउंड वॉल में आपको दिखेगा द्रविडियन टेंपल जो आर्किटेक्चर बना है, बड़ी सी वॉल में दिखेगा, बड़ा area as compare to Nagara style. दूसरी बात, गोपुरम क्या है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया, एंट्रेंस पे लार्ज गेटवे, एंट्रेंस पे large gateway in the centre of the front wall, front wall के सेंटर में, फ्रंट वॉल के सेंटर में large gateway, entrance gateway. Third, vimana. Vimana क्या है, वो शेप है main temple tower, main temple tower in the form of stepped pyramid, in the form of stepped pyramid that rises up geometrically, that rises up geometric in the form of stepped pyramid that rises up geometrically, pyramid shape में है। द्रविडियन स्टाइल में आपका जो शिखर है, तो शिखर यहां पे यूज किया गया, वो उसका मतलब है it is word used for the crowning element at the top of the temple, जिसकी शेप या तो ऑक्टागोनल कुपुला की शेप में रहेगी। तो उसका मतलब जो ये शिखर बता रहा था यहां पे, ये है आपका crowning element, crowning element on the top of vimana, जिसकी शेप ऑक्टागोनल कुपुला के फॉर्म में रहेगी।
फिर आपका at the entrance of the garbhagriha, गर्भगृह के एंट्रेंस पे, गर्भगृह जहां पे प्रिंसिपल डेटी मेन डेटी है वहां पे आप जा रहे हैं, उसके मेन एंट्रेंस पे, उसके मेन एंट्रेंस पे, उसके मेन एंट्रेंस देखिएगा आपको there will be sculptures of fires द्वारपाल। यहां पे देखिएगा वो द्वारपाल, जैसे थे ना जय विजय विष्णु जी के, अगर आपने कोई एपिक पढ़ा हो तो वैसे द्वारपाल जो चौकीदारी कर रहे हैं उस प्रिंसिपल डेटी की, कुछ उसकी रखवाली कर रहे हैं। तो ये जो इमेजेस हैं यहाँ पे द्वारपाल की, ये बेसिकली उसको प्रोटेक्शन, मतलब एक तरह से कवरिंग दे रहे हैं, बॉडीगार्ड है द्वारपाल गर्भगृह के स्कल्पचर। ये आपको खास बात दिखेगी इसमें, नागर स्टाइल में जरूरी नहीं है, नागर स्टाइल में जरूरी नहीं, लेकिन यहां पे आपको दिखेगा, देखिए गर्भगृह के स्टार्टिंग में। और देखिए टेम्पल टैंक, मैंने आपको कहा यहां पे वाटर टैंक, इसका बेसिक फीचर द्रविडियन आर्किटेक्चर में बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि यहां पे वाटर का टैंक मौजूद है, जिस पानी का इस्तेमाल किया जाता है सैक्रेड पर्पसेस के लिए, रिलीजियस पर्पसेस के लिए। वाटर टैंक, टेम्पल टैंक इस कंपाउंड में। साथ ही साथ subsidiary shrine, subsidiary shrine that could be found within the main tower और बिसाइड द मेन टावर, या तो वो मेन टावर के साथ में या उसके एडजेसेंट, या तो मेन टावर के साथ, मेन टावर के जो जहां पे आपका मेन टावर है उसके साथ में, मेन प्रिंसिपल के साथ में, या उस मेन टावर के बगल में सब्सिडी श्राइन, जो कि पंचयतन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर भी कही जाती है, तो वो यहां पर भी देखने को मिलेगा। तो subsidiary shrine could be found within the main tower और बिसाइड द मेन टावर। ये बेसिक फीचर्स है हमारे द्रविडियन टेम्पल आर्किटेक्चर के, इसको नोट करते चलें। और ये डायग्राम इमेज याद रखेंगे, ये डायग्राम याद है, इमेज याद है, तो आपको बेसिक फीचर्स पता है द्रविडियन टेम्पल आर्किटेक्चर के। देखिए जो हमारा द्रविडियन आर्किटेक्चर है, इसमें कई राजा आए, चोला वंश आया, आपके पल्लवा, राष्ट्रकूटा और चालुक्य, पल्लवा, राष्ट्रकूटा, चालुक्य, ये तो स्टार्टिंग था। बाद में चोला भी आए, उसके बाद विजयनगर एम्पायर आए, उसके बाद विजयनगर एम्पायर आए। तो many dynasties came through the ages, समय के साथ में कई सारी डायनेस्टी आती हैं। पल्लवा ने बहुत काम करा है, चालुक्य ने काम किया है, और उसमें आपके बाद में ये जो है चो, चोला के टेम्पल बहुत मैग्निफिसेंट रहे हैं, और विजयनगर एम्पायर, राष्ट्रकूटा ने एलोरा, तमाम एग्जाम्पल डायनेस्टीज के हैं। तो बेसिकली हमारा जो सेवंथ और एट्थ सेंचुरी, सेवंथ और एट्थ सेंचुरी है, यहां पे एम्बिशियस प्रोजेक्ट स्टार्टिंग करते हैं एलोरा से। एलोरा Become even the grandeur by approximately 750 AD, by approximately 750 AD the Western Chalukya, जो वेस्टर्न चालुक्य वंश था, पश्चिमी Chalukya, western Chalukya, take control of the Deccan. उन्होंने 750 एडी में वेस्टर्न चालुक्य ने डेक्कन पे कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया था। और बेसिकली जो उनका जो कंट्रोल था, वेस्ट चालुक्य कंट्रोल था, वो बेसिकली 750 एडी में राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट ने उनको डिफीट करके उस पर कब्जा कर लिया। तो 750 एडी के आसपास तो इनका कब्जा था वेस्टर्न चालुक्य का, लेकिन राष्ट्रकूट जब आए इन्होंने उनको डिफीट करके उसको वहां से बाहर भगा दिया। The greatest achievement in architecture is the Kailashnath temple at Ellora. जब भी एलोरा की बात होती है तो कैलाशनाथ टेम्पल का जिक्र जरूर होता है, जो कि किसकी then है, उसका स्टार्टिंग जो था बेसिकली वो किया गया था राष्ट्रकूट ने। तो कैलाश टेम्पल जो एलोरा बने वो राष्ट्रकूट ने बनवाए हैं, याद रखिएगा। लेकिन ये किस तरह के टेम्पल हैं जो एलोरा, एलोरा में अजंता एलोरा, अजंता की गुफा हम जानते हैं, बुद्धिज्म बेस्ड एलोरा, एलोरा में कैलाशनाथ टेम्पल राष्ट्रकूट, पर किस तरह के टेम्पल है, ये है रॉक कट आर्किटेक्चर, चट्टानों को काट के। तो फ्री स्टैंडिंग टेम्पल नहीं है, चट्टानों को काट के रॉक कट आर्किटेक्चर है आपका Kailashnath temple. It is a complete Dravidian style, जिसके बाहर नंदी श्राइन, जो नंदी जो कि शिवजी का जो एक तरह से द्वारपाल भी कह सकते हो या उन, उनका बेसिकली खास, वो यहां पे श्राइन आपको दिख जाएगी इस पर्टिकुलर कैलाशनाथ टेम्पल पे। शिवजी पर बेस्ड ये हमारा टेम्पल है Kailashnath temple, rock cut architecture. ये देखिए कैलाशनाथ टेम्पल एलोरा में, कैलाशनाथ टेम्पल एलोरा में देख सकते हैं चट्टानों काट के रॉक कट आर्किटेक्चर है। तो ये द्रविडियन स्टाइल में जो स्टार्टिंग होती है आपकी वो रॉक कट, चट्टानों काट के बनते हैं, बाद में फिर फ्री स्टैंडिंग टेम्पल जो स्टोन से मोर्टार से बनते हैं वो बाद में आते हैं। स्टार्टिंग तो आपकी इसी से होती है रॉक कट आर्किटेक्चर से। तो सवाल इसमें ऐसा आता है, सवाल दो तरह का बनता है। एक सवाल तो बनेगा कि कैलाशनाथ टेम्पल किसके समय बना, ठीक है, राष्ट्रकूट, ठीक है, कहां पे है, एलोरा में है। तीसरा ये किस तरह का एग्जाम्पल है, रॉक कट आर्किटेक्चर का एग्जाम्पल है। तीन बातें याद है तो समझ लीजिए आपको इस पर्टिकुलर जो ये स्लाइड है इसका पूरा निचोड़ आपको मिल गया है। देखिए मैंने आपसे कहा कि राष्ट्रकूट की बात होगी, जब भी द्रविडियन आर्किटेक्चर की बात होगी, चालुक्य वंश की बात होगी, और तीसरा हमारा पल्लवा, पल्लवा डायनेस्टी की बात होगी, और इन तीनों के बाद में फिर चोला डायनेस्टी आएगा। तो इन लोगों ने, इन डायनेस्टीज ने जो टेम्पल आर्किटेक्चर में काम करा है वो आपको पता होना चाहिए। तो जो हमारा ये पुलकेशिन जो फर्स्ट थे, Establish the western Chalukya kingdom. इन्होंने बादामी, बादामी में कर्नाटका में 543, 543 एडी में अपनी किंगडम एस्टेब्लिश करी वेस्टर्न चालुक्य की। The early western Chalukya ruled most of the Deccan. इन्होंने अर्ली जो ये वेस्टर्न चालुक्य थे, इन्होंने डेक्कन पे, क्योंकि 543 एडी में आ गए तो काफी हिस्से पर डेक्कन पे इन्होंने अपना कंट्रोल दबदबा बना लिया था। Till the mid eighth century, मतलब 543 एडी से एट्थ सेंचुरी के मिड तक, एट्थ सेंचुरी के मिड तक वेस्टर्न चालुक्य ने अपना दबदबा डेक्कन पे बना लिया था। लेकिन उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि राष्ट्रकूट ने सुपरसीड कर दिया था, डिफीट कर दिया था चालुक्य वंश को, वेस्टर्न चालुक्य को। ठीक है, तो बादामी केव टेंपल ये जो है कॉम्प्लेक्स, यहां पे देखेंगे बादामी केव टेंपल, ये भी रॉक कट, ये भी रॉक कट आर्किटेक्चर का एग्जांपल बादामी टेंपल कर्नाटका में रॉक कट टेंपल है। बेसिकली यहां पे हिंदू और जैन, हिंदू और जैन दोनों की केव्स मिलेंगी, हिंदू टेंपल और जैन टेंपल दोनों मिलेंगे आपको, दोनों की केव्स मिलेंगी। बादामी जो कि बागलकोट डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका में लोकेटेड है। किस तरह का ये टेंपल है? इंडियन रॉक कट आर्किटेक्चर। किसने बनवाया? चालुक्य वंश ने, वेस्टर्न चालुक्य ने इसको, इसको अपना, अ, निर्माण इसका किया था। Badami was previously known as, Badami को पहले वातापी, वातापी बादामी, बा, जो बादामी है इसको पहले उस समय में वातापी बादामी के नाम से भी बोला जाता था। जो कैपिटल थी, जो चालुक्य वंश की, जो चालुक्य वंश की इनिशियल अर्ली कैपिटल थी, ये जो बादामी है चालुक्य वंश की इनिशियल अर्ली कैपिटल भी मानी जाती थी, Vatapi Badami, which ruled much of the Karnataka from 6 to 8 century. मैंने आपसे कहा राष्ट्रकूट से पहले, राष्ट्रकूट ने डिफीट किया, लेकिन उससे पहले वेस्टर्न चालुक्य का पूरा कंट्रोल था, खास तौर पे कर्नाटका रीजन में सिक्स्थ सेंचुरी से एट्थ सेंचुरी के बीच में। तो वहीं पे बादामी में ये चालुक्यन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर दिखता है आपको, जहां पे रॉक कट केव्स है, हिंदू और जैन, हिंदू और जैन दोनों के टेम्पल्स दिख जाएंगे इस फॉर्म में आपको, हिंदू और जैन दोनों के टेम्पल दिख जाएंगे आपको इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में। तो जो हमारे चालुक्यन जो वंश है, इनकी जो इनिशियल एक्टिविटीज है, taken the takes the form of rock cut. पहले तो बनाए रॉक कट, पहले तो रॉक चट्टानों काट के बनाए जब टेक्नोलॉजी नहीं सीखी थी। उसके बाद लेटर एक्टिविटी होती है स्ट्रक्चरल टेम्पल की फॉर्म में या फ्री स्टैंडिंग टेम्पल की फॉर्म में। तो इनिशियल टेम्पल चाहे आप नागरशिला में जाइए, चाहे आप द्रविड़ियन में देखिए, यहां पे चट्टानों काट के रॉक कट आर्किटेक्चर दिखेगा। बाद में with time, with passage of time, with development, इन्होंने फिर स्ट्रक्चरल टेम्पल या फ्री स्टैंडिंग टेम्पल बनाना सीख लिया।
The earliest is probably the Ravana Phadi cave at Aihole, which is known for its distinctive sculptural style. One of the most important sculpture at the site is of Nataraj. याद रखिएगा, जब चालुक्य वंश की बात होती है तो एक टेंपल का नाम जरूर आता है जो इनिशियल स्टेज में उनके द्वारा बनाया गया था, उसका नाम यहां पे नोट करेंगे, रावण फाड़ी केव एहोल, अगेन कर्नाटका में, रावण फाड़ी फॉर एहोल कर्नाटका में। ये टेंपल भी किसने बनवाया? चालुक्य डायनेस्टी, चालुक्य वंश ने। ये अपनी डिस्टिंक्टिव स्कल्पचर स्टाइल के लिए बहुत मशहूर है और यहां पे जो स्कल्पचर मिलता है वो नटराज, नटराज का स्कल्पचर, नटराज शिव जी की प्रतिमा, नटराज का स्कल्पचर वो इसी एहोल रावण फाड़ी केव यहीं पे देखने को मिलता है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट करके चलेगा कि रावण फाड़ी के एहोल में ही नटराज शिव जी का स्कल्पचर हमें देखने को मिलता है। किसने बनवाया? चालुक्य डायनेस्टी ने। The figures are characterized by graceful slim bodies. यहां पे जो स्ट्रक्चर देखेंगे आपको टेम्पल आर्किटेक्चर में, यहां पे जो आइडल है, डिटीज हैं या जो स्कल्पचर है उन सबके, उनका ग्रेसफुल है, स्लिम बॉडी है, लॉन्ग स्ट्रक्चर है, oval face topped, oval face topped with extremely tall cylindrical crown, oval face topped with extremely tall cylindrical crowns and shown to wear short dhotis marked by marked by fine incised uh, striation indicating pleating. तो बेसिकली ये जो ये सारी टर्म जो लिखी गई है कि यहाँ पे आप देखेंगे उस जो फिगर्स हैं उस फिगर्स को किस तरह डिस्क्राइब किया हुआ है। तो डिस्क्रिप्शन मैंने आपको बता दी, यहाँ पे स्लिम बॉडी है, ग्रेसफुल है, ओवल शेप्ड है, ओवल फेस्ड है, एक्सट्रीमली टॉल सिलेंड्रिकल क्राउन है और ये short, they are wearing short dhotis, they are wearing short dhotis. तो ये बेसिकली जो वहां पर आपको इमेजेस दिखती है उनका हुलिया, उनका डिस्क्रिप्शन ये समझ में आता है। यहां पे दो बातें नोट करनी है, एक तो जो रावण फाड़ी केव जो है वो कहां पे, एहोल में, जो कि चालुक्य वंश ने बनवाया, रॉक कट आर्किटेक्चर। दूसरी बात, यहां पे नटराज, यहां इसी साइट पे नटराज का स्कल्पचर भी मिलता है, जो कि आपको याद रखना है एग्जाम के हिसाब से। तो ये चालुक्य आते हैं तो पल्लव, उसके बाद पल्लव, चालुक्य, पल्लव, राष्ट्रकूट तीनों साथ में चल रहे हो, तीनों की लड़ाइयां बहुत हुई हैं। चालुक्य, पल्लव और राष्ट्रकूट की लड़ाइयां आपस में होती रहती थी थ्रोन को एक्वायर करने के लिए। तो Pallava dynasty one of the ancient South Indian dynasty, ये भी साउथ इंडिया की इंपॉर्टेंट डायनेस्टी मानी जाती है, पल्लव वंश। They were active in the Andhra Pradesh. हालांकि ये second century AD, second century AD में आंध्र प्रदेश में तब भी एक्टिव थे। Pallava dynasty second century AD से आंध्र प्रदेश में एक्टिव थे।
और उसके बाद ये साउथ में और साउथ में आ गए विद पैसेज ऑफ टाइम, और तमिलनाडु में आके भी सेटल हुए। इनिशियली ये कहां थे? आंध्र प्रदेश में। विद पैसेज ऑफ टाइम ये आगे बढ़े, साउथ में आए, तमिलनाडु में आके सेटल हुए। Their history is better documented from sixth centuries to eighth century. Sixth century से एक सेंचुरी के बीच में पल्लव डायनेस्टी के कई सारे आपको एग्जांपल्स इंस्क्रिप्शन की फॉर्म में, इंस्क्रिप्शन की फॉर्म मिल जाएंगे, स्टोन्स में और कई मोनूमेंट्स पे, कई मोनूमेंट्स पे, कई स्टोन्स पे आपको इंस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, अभिलेख मिल जाएंगे पल्लव डायनेस्टी के। सिक्स सेंचुरी से एट सेंचुरी के बीच में इन्होंने भी टेम्पल आर्किटेक्चर में बहुत काम करा है, इन्होंने भी टेम्पल आर्किटेक्चर में बहुत काम किया है। तो जब बात होगी पल्लव डायनेस्टी की, तो पल्लव डायनेस्टी की नाम आता तो इन्होंने बहुत सारे आपके स्टार्टिंग, इनका भी, इनका भी स्टार्टिंग रॉक कट से होगा चालुक्य की तरह। बाद में ये बनाएंगे स्ट्रक्चर टेम्पल, बाद में बनाएंगे स्ट्रक्चर टेम्पल, और जो स्ट्रक्चर टेम्पल में इनके कई सारे जो टेम्पल्स हैं वो वेल नोन है, बहुत प्रसिद्ध भी हैं, वो हम एग्जांपल देखेंगे यहाँ पे। The earliest building are generally attribute to the reign of Mahendra Varman one. Mahendra Varman याद रखिएगा, जब भी बात नाम होगी पल्लव डायनेस्टी की टेम्पल आर्किटेक्चर की, एक नाम जहन में आता है, पहला नाम स्टार्टिंग नाम आता है महेंद्र वर्मन वन, जो कि कंटेम्प्रेरी थे Chalukya king Pulakeshin of second of Karnataka. तो महेंद्र वर्मन जो है वन जो चालुक्य किंग के भी कंटेम्प्रेरी थे, इन्होंने काम स्टार्ट किया था आपका टेम्पल आर्किटेक्चर में पल्लव डायनेस्टी से। उसके बाद नरसिंहवर्मन, नरसिंहवर्मन वन, नरसिंहवर्मन फर्स्ट, इनका जो है, इनको ममला, इनको ममला भी कहा जाता था, who seized the throne around 640 AD, 640 AD के आसपास इन्होंने थ्रोन को एक्वायर करा। ममला भी इनको कहते थे। Is celebrated for the expansion of the empire. इन्होंने इस पल्लव डायनेस्टी के जो विरासत मिली इनको महेंद्र वर्मन फर्स्ट से, उसको एक्सपेंड किया, अपने एम्पायर को एक्सपेंड किया। और इन्होंने एक्सपेंड किया तो टेम्पल आर्किटेक्चर में भी काम करा। और यहां पे आप नोट करेंगे इन्होंने महाबलीपुरम, महाबलीपुरम में ममलापुरम, इन्हीं के नाम, ममला इनका नाम, इन्हीं के नाम महाबलीपुरम में टेम्पल बनाया, उसका नाम है ममलापुरम, महाबलीपुरम तमिलनाडु में। यहां पे Narasimha one, Narasimha Varman first, Narasimha Varman first ने आपका टेम्पल बनवाया, जिस पर आधारित ras मेंस 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था महाबलीपुरम फर्स्ट पे। देखिए Mahabalipuram rock cut cave, rock cut cave structure, rock cut cave structure, इसी में अर्जुन पीनेंस पे क्वेश्चन पूछा गया था आपका ras मेंस 2018 में। तो this question was asked in RAS mains 2018। तो महाबलीपुरम तमिलनाडु में है और बेसिकली ये किसने बनवाया है ये मैंने आपको बता दिया। यहां पे पल्लव डायनेस्टी में नरसिम्हा, नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने, नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने। देखिए ये पांच रथा, ये भी टेम्पल फाइव रथा, पांच रथ जो उनके जो डेटी है उनके वाहन के ना, नाम पे फाइव रथा महाबलीपुरम। ये टेम्पल भी बेसिकली बहुत आपका रिनाउंड टेम्पल है। रॉक कट, रॉक कट चट्टानों काट के बनाया गया है। This is example of rock cut architecture. Rock cut architecture का बेहतरीन नमूना है महाबलीपुरम का टेम्पल। इसी कड़ी में आगे बढ़ेंगे तो महाबलीपुरम तमिलनाडु में एक और टेम्पल है जो बहुत विख्यात है, वो है आपका शोर टेम्पल। वो है आपका शोर टेम्पल महाबलीपुरम में। Shore temple was built later probably in the reign of Narasimhavarman two. ये बना नरसिम्हावर्मन टू में, जो महाबलीपुरम है ममलापुरम नरसिम्हवर्मा फर्स्ट, ये बनता है शोर टेम्पल नरसिम्हावर्मन सेकंड में। दोनों पल्लव डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। इसको हम राजसिम्हा भी कहते हैं। नरसिम्हवर्मन सेकंड को हम राजसिम्हा के नाम से भी जानते हैं। इनका जो पीरियड है 700 टू 728 एडी, 700 से 728 एडी, राजसिम्हा नरसिम्हवर्मन सेकंड। ये जो है आपका ईस्ट फेसिंग दी ओशन, इसका देखेंगे इसकी लोकेशन, ये ओशियन को ईस्ट, जनरली जो ऐसे टेम्पल्स हमें नहीं मिलते, पर ये टेम्पल ऐसा है जो कि ईस्ट फेस कर रहा है ओशियन को। शोर टेम्पल कहां पे लोकेटेड है? महाबलीपुरम, महाबलीपुरम तमिलनाडु में शोर टेम्पल। लेकिन ये किसने बनवाया? नरसिम्हवर्मन सेकंड। ये याद रखिए, इनको हम राजसिम्हा भी कहते हैं। तो सवाल आपके सामने, सवाल अगेन यूपीएससी में पूछा हुआ सवाल, यूपीएससी प्री का सवाल आपके सामने। अब जो मैंने आपको पढ़ाया उस पर आपने समझा, देखा है, सवाल कर सकते हैं। ऐसे सवाल आपके एग्जाम में आ सकते हैं टेम्पल आर्किटेक्चर में, चाहे कोई भी एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो। तो देखिए सवाल यह है कि, uh, what is are the common elements between the Kailashnath temple, कहां पढ़ाया था? एलोरा में, Kailashnath temple Ellora, and the shore temple at Mamallapuram. तो पूछा है कि कॉमन एलिमेंट्स, कॉमन इन दोनों टेम्पल्स में, एक तो आपका कैलाशनाथ टेम्पल एलोरा में, दूसरा शोर टेम्पल ममलापुरम में, दोनों में कॉमन एलिमेंट्स, कॉमन थिंग्स क्या है? तीन आपको यहां पॉइंट्स लिखे हैं, वन टू थ्री। बताइए कौन सा इन तीनों में सही है। एबीसीडी आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे यहाँ पे।
First, both temples are monolithic and curved out of single rock. क्या दोनों टेम्पल्स मोनोलिथिक हैं? दोनों टेम्पल्स को आपने सिंगल रॉक से कर्व किया है। क्या दोनों टेम्पल आपके सिंगल रॉक से बनाए गए हैं? रॉक कट आर्किटेक्चर का एग्जांपल है, क्या ये सही है? दूसरी बात, both follow the Gopura style popular in Pallava architecture. क्या दोनों, दोनों ने आपका जो पल्लवा आर्किटेक्चर की स्टाइल है, गोपुरा स्टाइल, उसको फॉलो किया है? क्या दोनों का निर्माण इस पल्लवा स्टाइल, पल्लवा आर्किटेक्चर के तहत होता है? Third, both are located on the Indian coast line. क्या दोनों के दोनों जो है मतलब कि इंडियन कोस्ट लाइन पे लोकेटेड हैं? क्या दोनों इंडियन कोस्ट लाइन पे लोकेटेड हैं? तो ये सवाल, इस तरह के सवाल टेम्पल आर्किटेक्चर में पूछे जा सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए फ्रेंड, इसका जो स्टेटमेंट वन है वो हमारा है गलत। कैलाशनाथ टेम्पल क्या था? रॉक कट, मैंने बताया था आपको एलोरा में, एलोरा में कैलाशनाथ टेम्पल रॉक कट। लेकिन शोर टेम्पल देखेंगे यहाँ पे, शोर टेम्पल कैसा है? आपका स्ट्रक्चरल टेम्पल है, फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर है, ये चट्टानों काट के नहीं बना है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा था कि दोनों टेम्पल क्या रॉक कट है? नहीं, दोनों टेम्पल रॉक कट नहीं है। जो आपका कैलाशनाथ टेम्पल है वो तो रॉक कट है, लेकिन शोर टेम्पल जो है वो आपका फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चरल टेम्पल है। Statement number two, Rajasimha group introduce the structure temples and Gopura style in Pallava architecture. The Kailasanath temple at, at Kanchi and the Shore temple at Mamallapuram are examples. ये स्टेटमेंट सेकंड में सही है। कैलाशनाथ टेम्पल और महाबलीपुरम दोनों में जो स्टाइल फॉलो की गई आर्किटेक्चर की, वो गोपुरा स्टाइल फॉलो की गई है, ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। दोनों में जो स्टाइल फॉलो की गई है आपकी कांच, इसमें कैलाशनाथ टेम्पल में और शोर टेम्पल में, ये गोपुरा स्टाइल फॉलो की गई है द्रविडियन आर्किटेक्चर की। थर्ड, थर्ड स्टेटमेंट गलत है, Ellora is not on the coast line, Ellora coast line पे नहीं है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है? Both are located on the Indian coast line. Ellora जो था आपका Ellora, it is not located, Ellora आपका यहाँ पे कोस्ट लाइन पे लोकेटेड नहीं है, एलोरा कोस्ट लाइन पे लोकेटेड नहीं है। लेकिन जो आपका शोर टेम्पल है, मैंने कहा shore temple east facing the ocean, shore temple ocean को ईस्ट साइड से फेस कर रहा है, तो वो कोस्ट लाइन पे लोकेटेड है। इसका मतलब ये स्टेटमेंट आपका एकदम सही है। तो यहां ये स्टेटमेंट आपका गलत है, दिस स्टेटमेंट रॉन्ग, एलोरा नहीं है, लेकिन आपका जो शोर टेम्पल है कोस्ट लाइन पे लोकेटेड है। इसका मतलब two and three wrong, one and two wrong, one two and three wrong, only you are left with option number C. C is the correct answer, C is the correct answer over here. तो इस तरह के सवाल भी घुमा फिरा के एग्जाम में एग्जामिनर बनाता है, पूछता है। टेम्पल आर्किटेक्चर के फंडामेंटल क्लियर है तो यू कैन इजीली सॉल्व, कोई बहुत टफ नहीं है, यूपीएससी का सवाल है, लेकिन अगर आपने उसको कंसेप्ट को पढ़ा है, समझा है और मेमोराइज करा है तो गलत नहीं होगा।
और देखिए एक और बेहतरीन एग्जांपल टेंपल आर्किटेक्चर का शिवा टेंपल। शिवा टेंपल ये कहां पर है आपका? थंजावुर में। थंजावुर कहां पे? अगेन तमिलनाडु। ये किसने बनवाया? इसको कहते हैं राजा राजेश्वरा, राजा राजेश्वरा और बृहदेश्वर, बृहदेश्वर टेंपल, बृहदेश्वर टेंपल और राजा राजेश्वरा ये बनवाया था 1009 एडी, 1009 एडी मतलब इलेवेंथ सेंचुरी के स्टार्टिंग में चोला किंग ने, जिनका नाम है राजा राजा चोला, राजा राजा चोला ने बनाया था ये टेंपल आपका बृहदेश्वर टेंपल, बृहदेश्वर, बृहदेश्वरा टेंपल थंजावुर में, थंजावुर तमिलनाडु में। तो ये basically largest and the tallest of all Indian temple, बहुत बड़ा है टेंपल, लार्जेस्ट भी है टॉलेस्ट भी है, लार्जेस्ट भी है टॉलेस्ट भी। टेंपल आपका इंडियन टेम्पल्स में लार्जेस्ट एंड टॉलेस्ट टेंपल की श्रेणी में गिना जाता है बृहदेश्वर टेंपल। देखिए कितना ऊंचा है, कितना टॉल है, तो ये आपका बहुत टॉल टेंपल है Brihadeeswara temple. Temple building was prolific at this time. इस टाइम पे टेम-, जो टेंपल आर्किटेक्चर की जो स्टाइल थी वो अपने आप में बहुत प्रोफिलिक, बहुत स्किल्ड, स्किल्ड हो चुकी थी वो स्टाइल, आर्टिस्टिक पैशन में, आर्टिस्टिक मैनर में बनाए गए। तो प्रोलिफिक स्टाइल, इसमें कई फीचर्स इनकॉर्पोरेट किए गए और उस समय के हिसाब से ये टेंपल आर्किटेक्चर का जो एग्जांपल है, बेहतरीन एग्जांपल है बृहदेश्वर टेंपल। कहां पर है आपका? तमिलनाडु थंजावुर में। किसने बनवाया? राजा राजा चोला ने। तो चोला जब आपका पल्लवा, चालुक्य, राष्ट्रकूटा के बाद में चोला आते हैं, ये टेंपल आर्किटेक्चर में और बेहतरीन एग्जाम्पल स्थापित करते हैं। तो सवाल आपसे कैसा आएगा? सवाल ये आएगा कि टेंपल का नाम देके पूछ लिया किसने बनवाया और ये इसके फीचर क्या है, टॉलेस्ट है और ये आपका फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर है, रॉक कट नहीं है, फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर है। उस समय तक फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर टेंपल वाली जो, जो हमारी शैली थी बहुत विकसित हो चुकी थी। Bigger in scale than anything built by their, uh, predecessors, Pallava, Chalukya और Pandya. This Chola temple pyramidical, pyramidical structure ऊपर की तरफ, पिरामिडिकल विमाना, मल्टी स्टोरीड, मल्टी स्टोरीड विमाना, मल्टी स्टोरीड विमाना rises a massive 7230 feet structure. देखिए 7230 फीट कितना लार्ज है, 7230 feet structure top by monolithic shikhar, top by monolithic shikhar. ये 7 नहीं है, 233, 230, 230 फीट स्ट्रक्चर।
सेवन वहां पे गलत हो गया, 230 feet structure, monolithic shikhar which is an octagonal dome shape, octagonal dome shape stupa. ऊपर देखेंगे ऑक्टागोनल डोम शेप स्तूप, जो बेसिकली शिखर कहते हैं। तो शिखर यहां पे अलग मतलब है, यहां मतलब यह है कि ऑक्टागोनल डोम शेप का स्तूपा ऊपर की तरफ आपके पिरामिडिकल टावर के ऊपर, वो एग्जांपल है हमारा इस पर्टिकुलर केस में बृहदेश्वर टेम्पल का। In this temple one may notice the first time large gateway, large, जैसा कि जो पहचान है द्रविडियन आर्किटेक्चर की, आपका गोपुरम, लार्ज गेटवे दिखेंगे आपको इस टेम्पल में, इसके एंट्रेंस पे दिखेंगे आपको लार्ज गेटवे, बड़े साइज के गेटवे दिखेगा इस टेम्पल के अंदर। और देखिए तो ये कुछ एग्जांपल है टेम्पल आर्किटेक्चर के। द्रविडियन, द्रविडियन स्टाइल बहुत एलोबोरेट है, कई रूलर्स ने वहां पे काम करा है, कई डायनेस्टीज ने काम करा है। चालुक्य ने, चालुक्य टेम्पल्स आपके पटाडकल कर्नाटका, पटाडकल कर्नाटका, ये बेसिकली विक्रमादित्य सेकंड, विक्रमादित्य सेकंड चालुक्य वंश के किंग 733 एडी से 744 एडी, 733 एडी से 744 एडी, इन्होंने ये टेम्पल बनवाया आपका, जो आप यहाँ पे नोट करेंगे चालुक्य टेम्पल पटाडकल में। ये भी बहुत एलोबरेट स्टाइल है, ये इन्होंने बनाया था अपनी क्वीन बाई चीफ, इन, इनकी क्वीन जो थी लोक महादेवी, ये बनाया वास्तव में लोक महादेवी ने बनाया, वास्तव में लोक महादेवी ने उनके समय, विक्रमादित्य सेकंड के समय, तो उनकी क्वीन जो है आपकी लोक महादेवी, इन्होंने इस टेम्पल का निर्माण करवाया आपका, और उसका नाम है विरूपाक्षा टेम्पल। विरूपाक्षा टेम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है भी, तो ये भी याद रखिएगा, ये भी द्रविडियन आर्किटेक्चर का नमूना है विरूपाक्षा टेम्पल, जो कि लोक महादेवी ने विक्रमादित्य सेकंड के ऋण में बनवाया था। ये आपका चालुक्य टेम्पल का एग्जाम्पल है, कहां पे लोकेटेड है? कर्नाटका में। तो ये टेम्पल आर्किटेक्चर की बात होती है, इसका नाम जरूर आता है विरूपाक्ष टेम्पल। तो कर्नाटका पट्टडकल, लोकेशन याद रखिए, अप्रोक्सीमेटली ईयर, अगर आपको पूरा ईयर याद नहीं हो पा रहा, इसका सेंचुरी याद होनी चाहिए एटलीस्ट कि ठीक है एट सेंचुरी की स्टार्टिंग बनाए, और किसने बनवाया? लोक महादेवी ने। देखिए आर एस प्री, अब आप लोग मुझसे पूछते सर आर एस का पेपर तो सिंपल आता है, किसने कहा सिंपल आता है? देखिए सवाल आर एस प्री अठारह का सवाल, आर एस प्री अठारह का सवाल आपके सामने, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन यूपीएससी में पूछता था, आजकल आर एस प्री में पूछने लगा है। आजकल आर एस प्री में यूपीएससी की लाइन पे इस तरह के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आने लगे हैं। और देखिए आर्ट एंड आर्ट कल्चर में आर्किटेक्चर का सवाल, ये सवाल अठारह में पूछ लिया गया। अब इस सवाल का जवाब वही दे पाएगा जिसने कि डिटेल्ड में आपका आर्किटेक्चर को पढ़ा है और उसके बेसिक कंसेप्ट समझे, then only you can answer it.
यहां पे देखिए, which of the following statement about temple architecture are true, कौन से स्टेटमेंट इसके बारे में कथन सही है? पहला statement, free standing mortar and stone temples are suppose to have been originated in the Gupta period. गुप्त काल में फ्री स्टैंडिंग मोर्टार और स्टोन टेम्पल जो है बने थे। याद कीजिए Dashavatar temple, Dashavatar temple, Dashavatar temple Deogarh, Lalitpur, UP, जो मैंने बताया पहली स्लाइड में आपको, वो स्टोन टेम्पल फ्री स्टैंडिंग था, चट्टानों काट के नहीं बनाया, फ्री स्टैंडिंग है और वहां पे मोर्टार स्टोन का यूज किया गया है, तो बिल्कुल सही है। गुप्त पीरियड में ये ओरिजिनेट होता है। इसका best example Dashavatar temple Deogarh, Dashavatar temple Deogarh, ठीक है। दूसरा Lad Khan, which is one of the earliest temple belongs to Chalukya Badami. देखिए ये भी बताया मैंने, चालुक्य बादामी में लदखान टेम्पल उसी का अर्लीस्ट टेम्पल है जो कि चालुक्य के बादामी, चालुक्य बादामी जो था हमारा उस जगह पे चालुक्य वंश ने राज करा, तो लदखान टेम्पल उसका एक एग्जाम्पल है। This is also correct. Third, in Khajuraho temple all the compartments of the temple are connected internally and externally. Khajuraho temple में जो कंपार्टमेंट्स हैं, जो कंपार्टमेंट टेम्पल के कंपार्टमेंट्स हैं वो आपस में एक दूसरे से इंटरनली और एक्सटर्नली कनेक्टेड हैं। खजुराहो टेम्पल में जो कंपार्टमेंट्स हैं वो एक दूसरे से इंटरनली एक्सटर्नली कनेक्टेड है, बिल्कुल सही है, ये भी सही है, this is also correct. Fourth, Kailasanath temple at Kanchi is the earliest, earliest free standing temple of Dravidian style. ये बात तो सही है, कैलाशनाथ टेम्पल जो था वो पहले बना है, लेकिन कैलाशनाथ टेम्पल क्या आपका फ्री स्टैंडिंग टेम्पल है? क्या Kailashnath temple free standing temple है? ये फ्री स्टैंडिंग टेम्पल का मतलब अगर पता था तो सवाल आपको सही होता। ये स्टेटमेंट गलत है। अभी मैंने बताया आपको कैलाशनाथ टेम्पल के बारे में और शोर टेम्पल का सवाल। अगर आपको बेसिक आइडिया है कि फ्री स्टैंडिंग टेम्पल क्या होते हैं, अगर आपको ये पता है कि बेसिकली रॉक कट क्या होता है, तो सही होगा। तो ये फोर्थ गलत है, बाकी तीनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं, तो इसीलिए इसका जवाब RPSC ने अपनी की में डी दिया था। फोर्थ यहां पे इसका जवाब दिया था D, D is the correct answer. और देखिए अगेन ये सवाल यूपीएससी ने पूछ लिया, ये सवाल यूपीएससी ने पूछ लिया। ये सवाल, इस तरह के सवाल भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं, बड़ी बात नहीं है। Building Kalyana Mandapa, Kalyana Mandapa, building Kalyana Mandapa was a notable feature in the temple construction in the kingdom of Kalyana Mandapa. Basically important feature है आपके टेंपल आर्किटेक्चर का किसके किंगडम में, किसकी डायनेस्टी की किंगडम में। इसीलिए मैंने डायनेस्टी पढ़ाई थी, अगर आपको बेसिक पता है तो कर सकते हो। तो अब पहले तो ये पता होना चाहिए कल्याणा मंडपा क्या है। सवाल यूपीएससी ने पूछ लिया, सवाल 2019, 2019 यूपीएससी प्री का सवाल है। कल्याणा मंडपा जो था वो टेंपल कंस्ट्रक्शन जो है बेसिकली किसकी डायनेस्टी का फीचर है? क्या चालुक्य का है, क्या चंडेला का है, राष्ट्रकूटा का है, विजयनगर का है? चार चीजें पूछ ली आपसे। अगेन इस तरह के सवालों करने के लिए आपको पहले पता होना चाहिए कि ये कल्याणा मंडपा, मंडपा तो पता है हमें, पर कल्याणा जोड़ दिया आगे, ये क्या है। दूसरी बात कौन सी डायनेस्टी में बना है। इसको सॉल्व करने के लिए एनसीईआरटी फाइन आर्ट्स नितिन सिंघानिया भी दिया हुआ है, नितिन सिंघानिया पढ़ोगे उसमें भी इसके बारे में जिक्र डिटेल में दिया हुआ है। तो एनसीईआरटी पे देखेंगे, एनसीईआरटी ने क्लियरली इसको जिक्र किया है यहाँ पे। एनसीईआरटी हिस्ट्री की NCERT, ancient history, medieval history, medieval history के एनसीईआरटी में देखेंगे, दिखेगा आपको यहाँ पे Kalyana Mandapa, Kalyana page number 186, page number 186 NCERT का कल्याणा मंडपा देखेंगे यहाँ पे ये यूज होता है टू सेलिब्रेट डिवाइन वेडिंग्स। जो themes in Indian history part two NCERT किताब है उसमें साफ साफ लिखा है कि कल्याणा मंडपा का यूज करते हैं हम डिवाइन वेडिंग के लिए। ये भी एक हॉल टाइप का स्ट्रक्चर है, but it is use to celebrate divine weddings. जो देवताओं की जो शादी डिवाइन वेडिंग होती है उनको सेलिब्रेट करने के लिए ये पर्टिकुलरली आपका प्लेस उस मंडप के अंदर बनाया गया है। पर ये किसके समय बना? ये था आपका यहां पे विजयनगर पीरियड में। ये जो किताब में एनसीईआरटी की बात कर रहा हूं, यहां पे एक चैप्टर ही विजयनगर पे बेस्ड है, पूरा चैप्टर ही विजयनगर पे बेस्ड है। विजयनगर किंगडम के समय बेसिकली ये चीज होती है। तो उसका जवाब आपका डी, विजयनगर किंगडम के टाइम पर ये जो कल्याणा मंडपा है इस तरह का टू सेलिब्रेट डिवाइन वेडिंग बनाया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एनसीईआरटी पूरी पूरी हेल्प करती है, एनसीईआरटी पूरी पूरी हेल्प करती है सवालों को सॉल्व करने के लिए। Themes in Indian history part two में इस तरह के सवाल आपको दिख जाएंगे, themes in Indian history part two में। और ये फाइन आर्ट्स एनसीईआरटी, दूसरा हमारा नितिन सिंघानिया, अगेन बार बार बोल रहा हूं मैं, पढ़ लीजिए, आपको ras एग्जाम हो, acf हो, यूपीएससी हो, सभी जगहों पे पूरी पूरी हेल्प करती है वो किताबें। तो इस लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैंने कवर करने की कोशिश करी टेम्पल आर्किटेक्चर का, बल्कि मैंने आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कराई किस तरह के सवाल आते हैं। उम्मीद करता हूं इसी लाइन पे आप प्रिपेयर करेंगे टेम्पल आर्किटेक्चर को। एक दो सेशन और लूंगा मैं म्यूजिक के, डांस के भी, ताकि आपका कवर हो जाए। और मेरी कोशिश रहेगी Unacademy के ऐप पे स्पेशल क्लासेस जो होती हैं, फ्री क्लासेस, उन पे मैं कवर करूंगा आपका इसी वीक में, आने वाले दिनों में आपका ये टेम्पल आर्किटेक्चर के बाद में म्यूजिक, डांस, ड्रामा, जो कि आर्किटेक्चर का इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो मेरा कोड NAV10 use करेंगे, NAV10 code use करेंगे तो Unacademy के जो बेसिकली प्लस कोर्स है वहां पे आपको सारे पीडीएफ मिलेंगे।
साथ में सारी फैकल्टीज जो हैं उनके लेक्चर्स एक्सेस कर सकते हैं, प्लस आपको फीस में टेन परसेंट डिस्काउंट भी यहाँ पे मिल जाएगा। तो विदा लूंगा आपसे इसके साथ में, आप लोगों को दिन शुभ रहे, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you very much, have a nice day.